Hello everyone, Jai Hind. My name is Rahul Parmar and today in this session we will going to discuss the third lecture of Indian geography. बेटा जो पहला लेक्चर था उस लेक्चर के अंदर हमने इंडिया की Physiography को डिस्कस किया था, किया था, हाँ जी सर किया था। तो इंडिया की Physiography की हमने बात की थी, Physiography को कंप्लीट किया था हमने दूसरे लेक्चर में एंड तक। फिर दूसरे ही लेक्चर के अंदर मैंने आपको कई सारे ड्रेनेज पैटर्न बताए थे, जैसे कि dendritic drainage pattern, radial drainage pattern, radial inward जिसको हमने सेंट्रीपिटल कहा था, रेडियल आउटवर्ड जिसको हमने सेंट्रीफ्यूगल कहा था, angular drainage pattern, parallel drainage pattern, rectangular drainage pattern और बार्डेड बारबेट ड्रेनेज पैटर्न। इन चीजों के बारे में हमने लास्ट सेशन के अंदर डिस्कस किया था। आज इस क्लास के अंदर हम स्टार्ट करेंगे हमारे ड्रेनेज सिस्टम को आगे। On the basis of location मैंने आपको ड्रेनेज पैटर्न को दो पार्ट में क्लासिफाई करके बताया था। तो on the basis of location, location मतलब कहां कहां नदियां बहती है। एक नदी जो हिमालय से निकलती है उनको मैंने हिमालयन ड्रेनेज पैटर्न कहा था। वहीं दूसरी रिवर जो कि पेनिनसुलर इंडिया में बहती है उन्हें हम पेनिनसुलर इंडियन या फिर प्रायद्वीपीय ड्रेनेज पैटर्न कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा वो रिवर्स बेटा, वो रिवर्स जो पूरे साल बहती हिमालयन रिवर्स, उसे हम पेरेनियल रिवर कहते हैं। और वो रिवर जो, वो रिवर जो साल के कुछ महीने अच्छे तेजी से बहती है उन रिवर्स को हम कहेंगे आपकी पेनिनसुलर या फिर सीजनल या फिर मौसमी नदियां। ठीक है, तो आज इस ड्रेनेज पैटर्न के अंदर हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आगे जाकर के पढ़ेंगे, that is main lakes of India. Bharat के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट लेक्स है, Pulicat lake, Sambhar lake, Ashtamudi lake, ठीक है, वेम्बनाड लेक, सारे जितने भी तालाब है उन सारे तालाबों के फॉर्मेशन के बारे में, वो कहाँ है और क्या उनकी कैरेक्टरिस्टिक है, इस बारे में हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम इंडिया की सारी रिवर्स को स्टडी कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली रिवर के साथ। इंडिया की सबसे पहली रिवर जिसे हम कहते हैं Indus. The Indus also known as Sindhu, Sindhu जिसके नाम से हमारे देश का नाम हुआ हिंदुस्तान। तो यही सिंधु रिवर कहां बहती है? ये इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बहती है, मतलब बीच में नहीं, पहले इंडिया में बहती है फिर पाकिस्तान के अंदर बहती है। इसी सिंधु रिवर के किनारे पर सिंधु घाटी सभ्यता बनी थी। सिंधु घाटी सभ्यता जो विश्व की तीसरी सबसे पुरानी सभ्यता के अंदर आती है। ठीक है, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में हमने आपने हिस्ट्री में जाना था। अब बात करते हैं इंडस रिवर निकलती कहां से। तो इंडस नदी निकलती एक ग्लेशियर से। ग्लेशियर जानते हो, एक बर्फ का बड़ा सा पहाड़, उस ग्लेशियर से नाम है बुखारचू ग्लेशियर। तो यहां से इंडस रिवर ओरिजिनेट होती है इस बुखारचू ग्लेशियर से। ठीक है, और मानसरोवर लेक के पास से होते हुए नॉर्थ वेस्टर्न साइड फ्लो करके पाकिस्तान के अंदर एंटर करके at the end of the day it discharge its water in Arabian Sea near Karachi.
कराची के पास जाकर अरेबियन सी में अपना वाटर डिस्चार्ज कर देती है इंडस रिवर। ठीक है, कहां से ओरिजिनेट होती है? तो it originated from Bukharchu lake, Mansarovar, Kailash range, Tibet. पहाड़ का नाम है कैलाश रेंज, तालाब का नाम है मानसरोवर और साथ ही साथ ग्लेशियर का नाम है Bukharchu. It is called as Singi Khamban. उस जगह पर इसे सिनगी खंबन के नाम से भी जाना जाता, मतलब lion's mouth. It has total length of 2897 kilometer from the source of origin to the near Karachi where it fall into the Arabian Sea. मतलब जहां से वो ओरिजिनेट हुई है से लेकर के तो जहां वो अपना पानी अरब सागर में डालती है, इस पूरी जर्नी के दरमियान उसकी जो लेंथ होती है वो होती है दो हज़ार आठ सौ संतानवे किलोमीटर। इस बारे में हमने लास्ट क्लास में जान लिया था। Indus cuts through Himalaya and enter into India from Dhamchok. इस जगह से जहां से इंडस इंडिया के अंदर एंटर करती है, लद्दाख और जास्कर रेंज के अंदर बहती है, इस जगह से को हम कहते हैं धामचोक। क्या कहते हैं इस जगह को? Dhamchok. It flows in India, China and Pakistan. तीन देश के अंदर बहती है, India, China, Pakistan. Therefore it is termed as trans boundary river. इसे हम क्या कहते हैं? ट्रांस बाउंड्री रिवर कहते हैं, इसके इस तरह के मूवमेंट के कारण। It receive water from Panjnad near Mithankot. Pakistan के पास एक जगह है मिथानकोट, पाकिस्तान के पास एक जगह है this one, this place is termed as, this place is termed as, note करो, मिथानकोट। इसी मिथानकोट नाम की जगह पर इंडस पंजनाद, मतलब पांच नदियों का पानी इंडस को मिलता है। कौन कौन सी वो पांच नदियां? रावी, बियास, झेलम, सतलज और चेनाब। इन नदियों का पानी इंडस में आकर के मिलता है। कहां पर? मिथानकोट के पास। It enter in Pakistan near Chilas in Dardistan region. मतलब ये वाला हिस्सा जहां से इंडस पाकिस्तान के अंदर एंटर करती है, दिस रीजन जहां से इंडर किस, इंडस किसके अंदर एंटर करती है? पाकिस्तान के अंदर। इस जगह का नाम है चीलास। और ये कौन से रीजन के अंदर आता है? दार्दिस्तान रीजन के अंदर आता है। ठीक है बच्चा, यहां तक क्लियर है। दार्दिस्तान से अंदर ये जाकर एड हो जाती है पाकिस्तान के अंदर। यहां पर it create hairpin valley. Hairpin valley आपने देखा होगा, रोड के ऊपर ऐसे जलेबी जैसे घाट बने होते हैं, ठीक उसी प्रकार नदी भी बहती है एकदम मियांडर पाथ में। That hairpin valley created by Indus in Dardistan region. ठीक है, ओके, वो भी नंगा पर्वत के अंदर।
Next, tributaries of Indus. Tributaries का मतलब क्या होता है? सहायक नदी। मैं आपको एक स्ट्रक्चर बता देता हूं रिवर का। वैसे तो हम सभी लोग जानते हैं, अभी हमारा ग्रेजुएशन हो चुका है, हम इन चीजों से काफी वाकिफ है, पर फिर भी मैं बता देता हूं स्ट्रक्चर ऑफ रिवर क्या होता है। Structure of river. So this point, this point from where river originate is termed as origin point, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा जरूरी होता है। यहां से नदी बहती है, अलग-अलग पाथ बनाती है और at the end it discharge its water into the sea, lake, ठीक है, या फिर डिसअपियर भी हो सकती, जैसे कि इंडस हो, वो होती है लूनी, या फिर इन अदर रिवर, ठीक है, ये इस तरह से बहती है। अब इस नदी में जहां से ये ओरिजिन हुई थी वहां से इसके अंदर पानी कैसे जाता था, जैसे एक पतले से नल से पानी निकलता है, जिससे एक मग्गा बड़ी मुश्किल से भरा है, ऐसे पानी आता है। बट जहां पर ये पानी अपना समुद्र के अंदर डिस्चार्ज करती है, वहां इसके अंदर इतना पानी होता है कि बड़े-बड़े जहाज चल जाए। तो इस नदी में जहां से निकलती थी वहां से तो सिर्फ इतना पानी था, टेप वाटर जितना, एक नल जितना, फिर वहां जाकर इतना कैसे हो गया कि एक जहाज चल जाए? तो उसका कारण यह है बेटा कि इसके अंदर एड होती है tributaries, this and this, this are the tributaries. अब यहां पर कुछ बात मैं आपको बताऊं बेटा कि ये वाली ज-, जहां से रिवर जा रही है, जैसे ये रिवर है, मैं रिवर हूं, अब मेरे हेड की तरफ से देखा जाता है मेरा राइट कौन सा है, मेरा लेफ्ट कौन सा है। ये जो मेरे लेफ्ट हैंड में आएगा इसे मैं बोलूंगा लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरीज, और जो मेरे राइट में आएगा इसे मैं बोलूंगा राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज। जो मेरे राइट साइड में आएगा that is the right hand tributaries, जो मेरे लेफ्ट साइड में जाएगा that is the left hand tributaries. तो इस तरह की ट्रिब्यूटरीज नदियों की बहेगी यहां पर। बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है, ओके। तो बात कर रहे थे हम इंडस की। अब इंडस के पास कुछ इसी तरह से ट्रिब्यूटरीज है, जैसे कि आपका जास्कर, किशनगंगा और पंजनाद, ये इंडस रिवर को ज्वाइन करती है लेफ्ट हैंड साइड से। अब जैसे इंडस रिवर ऐसे बह रही है तो जो नदियां इसको ऐसे लेफ्ट हैंड साइड से ज्वाइन करेगी, ऐसे लेफ्ट हैंड साइड से ज्वाइन करेगी जो इंडस रिवर को, उन्हें हम क्या बोलेंगे, उन नदियों को हम बोलेंगे बेटा जो लेफ्ट हैंड साइड से ज्वाइन करेगी उनको लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरीज, और जो राइट हैंड साइड से इंडस को ज्वाइन करेगी that are the right hand tributaries of Indus. ठीक है बच्चा, चलो तो left and right hand tributaries को हम आगे डिस्कस करेंगे।
अब सारी ट्रिब्यूटरीज में से एक एक करके डिस्कस करें। सबसे पहले उन ट्रिब्यूटरीज को डिस्कस करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मिलकर के पंजनाद बनाती है। तो वो ट्रिब्यूटरीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मिलकर के पंजनाद बनाती है, उन ट्रिब्यूटरीज का नाम क्या है? उन ट्रिब्यूटरीज का नाम है बेटा सबसे पहला झेलम। आपने वो मूवी देखी हैदर? किस किसने देखी कमेंट करके बताना तो। हाँ, हैदर, हैदर मो गाना झेलम हुआ लाल लाल हुआ लाल लाल, सुनना उस गाने को, उस मूवी में ही उसका मतलब समझ में आएगा, ऐसे नहीं आएगा। तो झेलम नदी निकलती है शेषनाग के तालाब से। झेलम नदी निकलती है शेषनाग नियर वेरीनाग, वेरी नाम का, वेरीनाग का ग्लेशियर है और शेषनाग नाम का तालाब है। तो यहां से झेलम रिवर निकलती है south eastern part of Kashmir. Kashmir के साउथ ईस्टर्न पार्ट, ये कश्मीर आपको दिखाई दे रहा है, बता दो सर मैप में ज्यादा बढ़िया रहेगा। ये हो गया आपका कुछ इस तरह से कश्मीर, ठीक है। ये ऊपर तक भी है ना, लो दूसरे कलर से बना देता हूं, ठीक है, ओके। तो इसके साउथ ईस्टर्न पार्ट से, मतलब यहां से नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, तो इसके south eastern south western part से यहां, सॉरी यहां से निकलेगी, सो ये हो जाएगी आपकी क्या, झेलम नदी, ठीक है। Dal lake, Dal lake and Wular lake feed by Jhelum river. Dal झील, आपने गाना सुना होगा, ये चांद सा रोशन चेहरा जुल्फों का रंग सुनहरा, उस गाने की शूटिंग इन्हीं तालाबों के ऊपर हुई है। तो Dal lake and Wular lake feed by Jhelum river. ये जो डल लेक और वुलर लेक होता है, इनको पानी झेलम नदी के थ्रू ही मिलता है। चेस्टनट, चेस्टनट का मतलब होता है सिंगाड़े, खाएं कभी? तो चेस्टनट मतलब सिंगाड़े, तो सिंगाड़े का कल्टीवेशन भी झेलम नदी के ऊपर ही होता है। It joined the Chenab river near Jhang. ये झेलम नदी किस नदी को? चेनाब को ज्वाइन करेगी, इस चेनाब को ज्वाइन करेगी, इस चेनाब को ज्वाइन करेगी। कहां पर? जहां पर ज्वाइन करेगी उस जगह का नाम होगा झंग। इस झंग नाम की जगह पर ये ज्वाइन करेगी चेनाब को, ठीक है, ठीक है, ओके। अब इस, it is also known as Hydaspes. इसी नदी को हाइडेस्पीस भी कहते हैं। ये वही नदी है जिसके किनारे एक तरफ तो था महान अलेक्जेंडर और दूसरी तरफ थे राजा पोरस। दोनों के बीच में, अलेक्जेंडर और राजा पोरस के बीच में यहां पर युद्ध हुआ था, battle of Hydaspes on the bank of river Jhelum.
इसके बाद अगली नदी आती है चेनाब। चेनाब सबसे बड़ी नदी है किसकी? Chenab is the largest tributary of Indus. Indus की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है चेनाब। चेनाब दो नदियों से मिलकर के बनती है, एक चंद्रा और एक भागा। चंद्रा और भागा दोनों नदी के कोइन्फ्लुएंस से मिलकर के बनती है चेनाब नदी, जो कि इंडस रिवर की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है। नाम है चेनाब, नाम है चेनाब। फिर आता है Ravi. Ravi originated from Dhauladhar range. Lesser Himalaya की एक रेंज है धौलाधार, जहां से रावी रिवर निकलती है और इंडिया के अंदर एंटर करती है from the Rohtang pass. Passes मैंने बताए थे, याद है किसी को? याद है सर। तो it enters India near Rohtang pass in Himachal Pradesh. It enters in India near Rohtang pass in Himachal Pradesh से एंटर करती है। इसकी टोटल लेंथ है 720 kilometre and it is tributary of Chenab. यही चेनाब की ट्रिब्यूटरी है। अगली नदी आती है बियास। अगली नदी कौन सी आती है? ब्यास। तो ब्यास नदी जो है वो ओरिजिनेट हुई है ब्यास कुंड से। ब्यास नदी कहां से ओरिजिनेट हुई है? ब्यास कुंड से ओरिजिनेट हुई है और ये ज्वाइन कर लेती है सतलज नदी को हरिके के पास। हरिके एक वेटलैंड है, हरिके, होकेरा, ये दोनों ही वेटलैंड है जो पंजाब के रीजन के अंदर आता है। तो it join Harike. India's largest canal, India's largest canal Indira Gandhi canal, Bharat की सबसे बड़ी कैनाल जिसका नाम है Indira Gandhi canal. It start from Beas and Sutlej confluence to the Rajasthan. ये मैप आपको दिखाई दे रहा, बियास और सतलज नदी का जो मिक्स होता है जहां पानी, उस जगह से ये कैनाल बनती है, जिस कैनाल का नाम क्या है, जहां से ये ज्वाइन होता है वहां से कैनाल बनती है इंदिरा गांधी कैनाल, और जो कहां तक जाती है, राजस्थान के बाड़मेर जैसलमेर इलाके तक, जहां पर मरुस्थल फैला हुआ है, जहां पर रेगिस्तान फैला हुआ है, वहां तक ये नदी जाती है। कौन सी नदी, कौन सी कैनाल? इंदिरा गांधी कैनाल। इसके बाद अगली ट्रिब्यूटरी आती है जिसका नाम है सतलज। बड़ी ट्रिब्यूटरी है, बड़ी खतरनाक है और बड़ी रिनाउंड है इंडिया के लिए। तो it is originated from Rakas lake. कहां से ओरिजिनेट होती? It originated from Rakas lake near Mansarovar. ठीक है, तो मानसरोवर के पास से, राकस लेक के पास से, मतलब वही जगह जहां से इंडस रिवर निकली है, उसी राकस लेक मानसरोवर से ओरिजिनेट होती है सतलज रिवर कैलाश रेंज से। इंडिया का सबसे बड़ा मल्टीपर्पज डैम जिसका नाम है Bhakra Nangal dam is situated on Sutlej river.
इंडिया का सबसे बड़ा डैम जिसका नाम है Bhakra Nangal dam. So Bhakra Nangal dam is situated on Sutlej river. Sutlej river के ऊपर बना हुआ है भाखरा नांगल डैम, जिसे गोविंद सागर डैम के नाम से भी जाना जाता है। कौन सा dam? Govind Sagar dam, GS dam के नाम से भी इसे जाना जाता है बेटा। गोविंद वल्लभ पंत अलग है, ये गोविंद सागर डैम है, ठीक है, जो कहां बना है? सतलज नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। इसके बाद आती है Zanskar. It originated from greater Himalaya and join Indus. कहां से ओरिजिनेट होती है? सबसे बड़े वृहद हिमालय से ओरिजिनेट होती है और इंडस रिवर को ज्वाइन करती है। अपने आप में इस पॉइंट को याद रखना है। क्या याद रखना बेटा कि नदी कहां से ओरिजिनेट हुई? नदी ओरिजिनेट हुई ग्रेटर हिमालय से और नदी ने किसे ज्वाइन कर लिया? नदी ने ज्वाइन कर लिया है इंडस नदी को। So these are the tributary, some tributaries of Indus. Moving ahead, अब राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की भी बात कर लें। Right bank tributaries, left bank tributaries, तो वो ट्रिब्यूटरीज जो इंडस को नीचे की तरफ से ज्वाइन कर रही। अब राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है बेटा, तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज में आपको सबसे ऊपर दिखाई दे रहा श्योक रिवर। देखो श्योक रिवर, श्योक रिवर कहां से निकलती है? तो श्योक रिवर निकलती है रीमो ग्लेशियर से। रीमो ग्लेशियर जो कि अक्साई चीन वाले इलाके के अंदर आता है, जो कश्मीर के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में आपको दिखाई दे रहा है, वहां पर से श्योक नदी निकलती है रीमो ग्लेशियर से, ठीक है, और जाकर के मिलती है इंडस रिवर के अंदर। फिर नुब्रा रिवर, कौन सी river? Nubra river. Nubra, it is a tributary of Shyok river. जो श्योक रिवर है उसी श्योक रिवर की ट्रिब्यूटरी है नुब्रा रिवर। किसकी ट्रिब्यूटरी है? श्योक की ट्रिब्यूटरी है नुब्रा। अगर आप देख पा रहे हो तो श्योक रिवर को नुब्रा रिवर कैसे ज्वाइन कर रही है? श्योक रिवर का फ्लोइंग डायरेक्शन वेस्टर्न साइड है और नुब्रा रिवर का फ्लोइंग डायरेक्शन ईस्टर्न साइड है। तो नुब्रा रिवर ऑपोजिट साइड से श्योक रिवर को ज्वाइन कर रही है। इस तरह के ड्रेनेज पैटर्न को हम क्या कहेंगे? आप सभी बच्चे प्लीज इसका आंसर कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। किस तरह के ड्रेनेज पैटर्न को? उस तरह के ड्रेनेज पैटर्न को जहां पर नदी दूसरी नदी को ऑपोजिट डायरेक्शन में ज्वाइन करती है, ठीक है। याद कीजिए, ऑप्शन भी मैं आपको दे देता हूं, barbed drainage pattern, radical drainage pattern, angular drainage pattern या फिर रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न। ध्यान से इसका आंसर कमेंट कीजिए। फिर आती है गिलगिट रिवर। गिलगिट जो रिवर है सबसे ऊंचाई इलाके से आती है, सबसे नॉर्थ से आती है, ऑलमोस्ट अफगानिस्तान वाले एरिया से आती है, डुरंड लाइन के पास से। तो कौन सी river? Gilgit river Gilgit Baltistan Durand region से आती है और ज्वाइन करती है किसको? It joins the Indus.
ये भी इंडस को ज्वाइन करती है। तो these are some important right bank tributary of Indus. ठीक है बेटा, मैप के अंदर सभी चीजें दिखाई दे गई। इन चीजों को अगर आप नोट कर लेते हो, आप लर्न कर लेते हो, तो it will be more beneficial for you, because combined defence services यहां से कई दफा कई सारे क्वेश्चन पूछ चुकी है। ठीक है, ओके। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं बेटा, जिसका नाम है ट्रिब्यूटरी ऑफ इंडस तो कंप्लीट हो चुका, इसका नाम है आपका ट्रीटी ऑफ इंडस वाटर। मतलब बच्चा इंडस वाटर ट्रीटी को हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। सितंबर 1960 में यह ट्रीटी साइन की गई थी भारत और पाकिस्तान ने मिलकर वर्ल्ड बैंक की अध्यक्षता में। तो वर्ल्ड बैंक की हेल्प से भारत और पाकिस्तान ने मिलकर यह ट्रीटी साइन की थी। यह ट्रीटी क्यों साइन की थी? ठीक है, हमारा देश आजाद हुआ था 1947 में, और 1947 में आजाद होते से ही दोनों बीच के अंदर, दोनों देशों के अंदर टसल क्रिएट हो गए थे। पाकिस्तान को कुछ जो चीजें चाहिए थी वो उसको नहीं मिल पाई थी। इंडिया जो था अपनी चीजों को अपने साथ रखना चाहता था। ठीक है, तो पाकिस्तान को हमेशा एक डर था कि हमारे देश के अंदर एकमात्र हमारी लाइफ लाइन है वो है सिंधु नदी, मतलब इंडस रिवर। तो इस इंडस रिवर के ऊपर अगर इंडिया ने डैम बना दिया, इस इंडस रिवर के ऊपर इंडिया ने अगर क्या बना दिया, डैम बना दिया, तो इंडिया हमको, इंडिया हमको प्यासा मार देगा, इंडिया हमको प्यास से मार देगा, एकदम प्यास, प्यासे मर जाएंगे। और अगर इंडिया ने डैम बनाकर एकदम से डैम खोल दिया तो इंडिया हमको डुबो के मार देगा। तो मतलब हम तो दोनों तरफ से खत्म हो जाएंगे। तो वर्ल्ड बैंक की अध्यक्षता में यह ट्रीटी साइन की गई सितंबर 1960 में, जहां पर यह डिसाइड हुआ कि ऊपर की तीन रिवर्स, ऊपर की तीन रिवर्स या फिर वेस्टर्न थ्री रिवर, जिसके अंदर इंडस, झेलम और चेनाब, इन तीनों रिवर्स का वाटर पाकिस्तान यूटिलाइज करेगा और रावी, बियास और सतलज इनका वाटर यूज करेगा इंडिया। रावी, बियास, सतलज, रावी, बियास, सतलज, आरबीसी। तो आरबीसी का आरबीएस का पानी यूज करेगा इंडिया और आईजेसी का पानी यूज करेगा पाकिस्तान। और इसी ट्रीटी के थ्रू पाकिस्तान को इंडस का 80% वाटर दिया गया और हमने उसका 20% वाटर रखा। इसी के थ्रू इंडिया जितने भी डैम्स बनाता है, जैसे भाखड़ा नांगल डैम बना हुआ है, पोंग डैम बना हुआ है, बगलीहार डैम बना हुआ है, सालाल डैम बना हुआ है, तुलबुल डैम बना हुआ है, तो इन सारे डैम्स के पहले सोच समझकर बना जाता है कि ये जो रेशियो होए, ये रेशियो कभी डिस्टर्ब ना हो। ठीक है बेटा, तो इस चीज को चलते हुए एक इंडस वाटर की ट्रीटी की गई थी सितंबर 1960 में। ठीक है, अब कुछ प्रोजेक्ट्स की बात करते हैं जो इंडस रिवर के ऊपर बने हुए हैं। नोट करते जाइए। सबसे इंपॉर्टेंट जो है, जो प्रोजेक्ट इंडस रिवर के ऊपर बना हुआ है उसके अंदर आ जाएगा आपका इंदिरा गांधी सागर केनाल। तो इंदिरा गांधी सागर केनाल कहां पर बनी हुई है? इंदिरा गांधी सागर केनाल की शुरुआत होती है जहां पर सतलज रिवर और ब्यास रिवर मिलती है। लिखो, जहां सतलज रिवर और ब्यास रिवर का कोइन्फ्लुएंस पॉइंट है वहां से लेकर के तो राजस्थान तक ये बना हुआ है आपका क्या? राजस्थान तक आपका बना हुआ है, this is the Indira Gandhi Sagar canal. ठीक है, इंदिरा गांधी केनाल हो गई है। इसके बाद अगला बना हुआ भाखड़ा नांगल डैम। भाखड़ा नांगल डैम हिमाचल प्रदेश के अंदर बना हुआ है। यह भारत का सबसे बड़ा मल्टीपर्पज डैम है, सबसे बड़ा मल्टीपर्पज डैम है। इसका नाम है भाखड़ा नांगल डैम। भाखड़ा नांगल डैम सतलज नदी के ऊपर बना हुआ है। प्लीज नोट किया जाए इस पॉइंट को, सतलज नदी के ऊपर बना हुआ है भाखड़ा नांगल डैम, जो सबसे बड़ा डैम है इंडिया का। भाखड़ा नांगल डैम जो है बेटा, उसको अलग-अलग पर्पस से यूज किया जाता है। कौन-कौन से पर्पस है? सबसे पहला पर्पस फिशिंग के लिए उसको यूज किया जाता है, दूसरा एग्रीकल्चर के लिए उसे यूज किया जाता है, तीसरा वाटर टेबल चार्ज करना, चौथा बायोडाइवर्सिटी मेंटेन करना, पांचवा टूरिज्म के लिए, छठवां ड्राउट कंट्रोल, सातवां फ्लड कंट्रोल, आठवां इस जगह के ऊपर जहां पर ये डैम बना हुआ है यहां पर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करना। तो इन कई सारे मल्टीपर्पस, इन कई सारे मल्टीपर्पस चीजों को मानते हुए ये डैम बना हुआ है। इसके बाद अगला आता है पोंग डैम। क्या आता है? पोंग डैम। तो पोंग डैम को हम क्या बोलते हैं? पोंग डैम बेटा इसे कहा जाता है आपका महाराणा प्रताप सागर डैम। कौन सा? महाराणा प्रताप, ना कि राणा प्रताप। राणा प्रताप डैम चंबल के ऊपर बना हुआ है, याद रखना, राणा प्रताप डैम चंबल रिवर के ऊपर राजस्थान में बना हुआ है और यह है महाराणा प्रताप डैम। ठीक है, किसके ऊपर है? यह बना हुआ है ब्यास के ऊपर। भाखड़ा नांगल बना हुआ है सतलज के ऊपर। ठीक है, इसके बाद बगलीहार डैम बना हुआ है चेनाब के ऊपर। दुलस्ती डैम बना हुआ है चेनाब के ऊपर। मैंने बोला सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है, दुलस्ती बना हुआ है चेनाब के ऊपर। और इसके बाद है तो सालाल डैम भी बना हुआ है चेनाब रिवर के ऊपर। तो चेनाब रिवर के ऊपर कौन-कौन से डैम बने हुए हैं? On river Chenab there are three dam Dulhasti dam, Baglihar dam and Salal dam. वहीं तुलबुल डैम की बात करें तो झेलम के ऊपर बना हुआ है। तुलबुल डैम जो है वो झेलम के ऊपर बना हुआ है और ये बैराज है, ये पानी प्रोवाइड करता है वुलर लेक को। ठीक है, तो these are the projects on, these are the projects on Indus river. Indus जैसी महान नदी को कंप्लीट करने के बाद अब हम आते हैं हमारे देश की दूसरी नदी के ऊपर जिसका नाम है गंगा। सो गंगा कल्चरली हमारे देश की बहुत इंपॉर्टेंट नदी है। Ganga culturally a very important river of our country. ठीक है, कहां से ओरिजिनेट होती है? तो गंगा रिवर ओरिजिनेट नहीं होती, गंगा रिवर दो हेडवर्ड स्ट्रीम से मिलकर के बनती है और उन हेडवर्ड स्ट्रीम का नाम क्या है? एक नदी है आपकी भागीरथी, एक नदी है आपकी भागीरथी जो यहां से निकलती है, कहां से? गंगोत्री। वो दूसरी हो गई आपकी अलकनंदा, कहां से निकलती है? सतोपंथ ग्लेशियर से। तो अलकनंदा सतोपंथ से निकली, भागीरथी गंगोत्री से निकली और दोनों आपस में आकर के मिल गई एक जगह पर जिसका नाम है, जिसका नाम है देवों का प्रयाग यानी देव प्रयाग। वो यहां से मां गंगा का फॉर्मेशन होता है, यहां से मां गंगा का फॉर्मेशन होता है। कौन सा? एक तरफ गंगोत्री नदी कहां से निकली बेटा? गंगोत्री से कौन सी नदी निकली? भागीरथी नदी, नदी निकली। वहीं दूसरी ओर एक तरफ गंगोत्री से भागीरथी हो गई, दूसरी नदी जो थी हमारी जो निकली थी उस नदी का नाम है आपका अलकनंदा। अलकनंदा कहां से निकली है? अलकनंदा रिवर आपकी ओरिजिनेट हुई है सतोपंथ से। ये दोनों ही रिवर आपस में आकर के मिल जाती है, अलकनंदा और भागीरथी दोनों ही रिवर आपस में आकर के मिल जाती है। बच्चा कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है देवप्रयाग में, और फिर इसके बाद बनती है गंगा। परंतु अलकनंदा गंगा से मिलने से पहले कई सारी अलग-अलग नदियों से मिलकर के अलग-अलग प्रयाग बनाती है। एक-एक करके हम सारे प्रयाग की बात करेंगे। सबसे पहला बनता है धौली गंगा और भागीरथी। धौली गंगा और भागीरथी नदी के मिलने से जो प्रयाग बनेगा that is our Vishnu Prayag.
धौली गंगा और भागीरथी से बना आपका विष्णु प्रयाग। फिर नंद प्रयाग, नंदाकिनी और सॉरी धौली गंगा और अलकनंदा से बना विष्णु प्रयाग। फिर नंदाकिनी और अलकनंदा से बना आपका नंद प्रयाग। फिर पिंडर और अलकनंदा से बना कर्ण प्रयाग। उसके पश्चात मंदाकिनी और रुद्र, मंदाकिनी और अलकनंदा से मिलकर बना रुद्र प्रयाग। और एंड में भागीरथी और अलकनंदा, इन दोनों नदियों के मिलने से बच्चा फॉर्मेशन होता है आपका देवप्रयाग का, और देवप्रयाग से गंगा रिवर का ओरिजिन होता है। ठीक है, तो ये गंगा रिवर का ओरिजिन होता है, कहां से? देवप्रयाग से ओरिजिन होता है। ठीक है, okay. Important tributaries of Ganga. Ganga की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज, जैसा कि मैंने आपको स्ट्रक्चर में बताया था, कुछ ट्रिब्यूटरीज लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरीज होती है, कुछ ट्रिब्यूटरीज राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज होती है। तो गंगा की लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरीज के अंदर रामगंगा, गोमती, घघरा, गंडक, कोसी, महानंदा, इतनी सारी नदी आ जाएगी। सबसे पहले डिस्कस करेंगे रामगंगा को। रामगंगा निकलती है पौड़ी डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड से, रामगंगा निकलती है। ठीक है बेटा, रामगंगा वो नदी है, रामगंगा वो नदी है जिसके किनारे पर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क बना हुआ है। ठीक है, रामगंगा के बाद दूसरी नदी आती है आपकी गोमती रिवर। तो गोमती रिवर कहां से निकलती है? उत्तर प्रदेश से निकलती है और गंगा नदी को ज्वाइन करती है। गोमती नदी को कंप्लीट करने के बाद आती है घघरा नदी। घघरा नदी निकलती है तिब्बत वाले रीजन से और ज्वाइन करती है गंगा रिवर को उत्तर प्रदेश के अंदर पटना के पास। पटना के पास ये गंगा रिवर को ज्वाइन करती है। इसी के थोड़े आगे नेपाल से निकी, निकली गंडकी नदी। यही गंडकी नदी नेपाल से निकलती है और ज्वाइन करती है गंगा नदी को। ठीक है, गंडकी नदी को कंप्लीट करने के बाद आती है कोसी नदी। नेपाल के नॉर्थ से कोसी नदी निकलती है, सात नदियों से मिलकर बनती है, इसलिए इसे सप्त कोसी कहा जाता है। यही सप्त कोसी नदी जाकर के बिहार में गंगा नदी से मिलती है, जिसे सोरो ऑफ बिहार भी कहा जाता है। इसे सोरो ऑफ बिहार भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह बिहार के अंदर बहुत सारा बाढ़ लेकर के आती है। सबसे पूरब की ट्रिब्यूटरी, गंगा की सबसे पूरब में जो ट्रिब्यूटरी आती है उस ट्रिब्यूटरी का नाम है बच्चा महानंदा। महानंदा कहां से निकलती है? दार्जिलिंग हिमालय से।
और गंगा नदी को ज्वाइन करती है महानंदा। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी की बात करें जो गंगा नदी को नीचे की तरफ से ज्वाइन करती है, तो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी लार्जेस्ट वन यमुना नदी। उसके बाद मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकली सोन नदी और मध्य प्रदेश के कटनी से निकली टोंस नदी। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट नदी यमुना की बात करते हैं सबसे पहले। तो यमुना की ट्रिब्यूटरी उन्होंने बता रखी है, पहले हम यमुना का स्ट्रक्चर देखते हैं। So this is Yamuna river. Yamuna river कहां से ओरिजिनेट हुई? It originated from Yamunotri, Bandarpunch नाम की जगह यमुनोत्री से निकलती है and it join Ganga in Prayagraj में ये मां गंगा को ज्वाइन कर लेती है। कौन सी नदी बच्चा, कौन सी नदी बेटा? तो गंगा नदी को ज्वाइन कर लेती है आपकी यमुना नदी। कौन सी? यमुना नदी। अब यमुना के अंदर कुछ ट्रिब्यूटरीज आती है, जैसे कि चंबल। चंबल, तो चंबल नदी गंगा नदी को ज्वाइन करती है कहां पर? यमुना को ज्वाइन करती है इटावा में। It join Yamuna in Etawah. Etawah के अंदर यमुना को ज्वाइन करती है। चंबल निकलती कहां से है? इंदौर मध्य प्रदेश से निकलती है। इसी के ऊपर तीन डैम बने हुए हैं। इन तीनों डैम का नाम क्या है? तीन डैम जो इसके ऊपर बने हुए हैं उन डैम्स का नाम है गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर, मतलब गरज। तो इन तीन डैम जो कि चंबल के ऊपर बने हुए हैं, इटावा के अंदर चंबल ज्वाइन करती है यमुना को, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश तीन राज्यों के अंदर बहती है। ठीक है, इसके बाद दूसरा आता बेतवा नदी। बेतवा नदी मध्य प्रदेश रायसेन से निकलती है और यमुना नदी को ज्वाइन करती है। फिर आती है केन नदी। केन मध्य प्रदेश से निकलती है कटनी से और ज्वाइन करती है यमुना नदी को। तो इतनी नदी यमुना की ट्रिब्यूटरी है और ये यमुना का स्ट्रक्चर होगा। इसके अलावा एक और नदी है सिंध, जो मध्य प्रदेश के नॉर्दर्न पार्ट से निकलती है और यमुना नदी को ज्वाइन करती है। ठीक है बेटा, so these are some tributaries of Yamuna.
ठीक है, इसके बाद गंगा रिवर के अंदर से एक नदी टूटती है और टूटकर अलग होती है। गंगा रिवर के अंदर से एक रिवर टूटती है और टूट करके अलग हो जाती है, उस रिवर का नाम है Hooghly river. Hooghly river, Hooghly river एक डिस्ट्रीब्यूटरी है। पहले हमने ट्रिब्यूटरीज के बारे में पढ़ा। ट्रिब्यूटरीज क्या होती है? वो रिवर्स जो नदी को ज्वाइन करे उन्हें हम ट्रिब्यूटरीज कहते हैं, और वो रिवर जो रिवर को ज्वाइन ना करे, रिवर को ज्वाइन ना करे, उसमें से टूटकर अलग हो जाए, उन नदियों को हम डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं। उन नदियों को हम क्या कहते हैं बेटा? उन रिवर को हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज। तो गंगा से कट करके अलग हुई, गंगा से कट करके अलग हुई आपकी कटी गंगा। कौन सी गंगा बच्चा? कटी गंगा। तो गंगा नदी से कट करके अलग हुई आपकी Kati Ganga. And it is main tributary, and its main tributary is Damodar. Hooghly नदी जो आपको लाल कलर का डॉट दिखाई दे रहा, इस रेड डॉट के पास से हुगली नदी अलग होती है किससे? गंगा नदी से मुर्शिदाबाद में। कहां से बेटा? मुर्शिदाबाद में गंगा नदी से अलग होती है हुगली नदी, ठीक है, जिस इसलिए इसको कटी गंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है बेटा। तो गंगा नदी से कटी, गंगा नदी से कटी और कट करके अलग हुई, इसलिए इसको नाम दिया जाता है कटी गंगा। और एक और कहां से? इस जगह से, इस जगह को क्या बोलते हैं बेटा? इसे हम कहते हैं मुर्शिदाबाद। कहां से अलग हुई? मुर्शिदाबाद से, बाद से अलग हुई है कौन सी नदी? कटी गंगा। तो कटी गंगा को एक और बात याद रखना, इसे भागीरथी भी कहते हैं, मतलब वो नदी जिसके मिलने से गंगा बनी थी, भागीरथी और अलकनंदा, वही भागीरथी का नाम दिया गया है इसको जब ये गंगा से कट के अलग हुई। तो भागीरथी नदी और ठीक है, भागीरथी नदी मुर्शिदाबाद में इससे टूटकर साउथवर्ड फ्लो करेगी और इसकी मेन ट्रिब्यूटरी कौन सी बेटा? यहां से छोटा नागपुर प्लेट्यू से एक नदी निकल के आती है जो इसे ज्वाइन करती है, and it is the Damodar river. Damodar is main tributary of, Damodar is main tributary of Bhagirathi. Bhagirathi क्यों नाम दे रहा हूं मैं? क्योंकि हुगली को भागीरथी भी कहते हैं। The river Ganga split into Hooghly, river Ganga split into Hooghly and river Padma at Murshidabad. मतलब यहां पर बेटा ये एक तरफ तो हुगली बन गई और जो आगे गई ना बांग्लादेश के अंदर, वहां पर इस गंगा का नाम हो जाता बेटा पद्मा नदी। याद रखना, इसका नाम हो जाता है पद्मा नदी। River Padma flow towards the Bangladesh and river Hooghly flow south into the West Bengal. जो हुगली नदी है वो वेस्ट बंगाल में साउथवर्ड फ्लो करके चली जाती है। हावड़ा ब्रिज, हावड़ा ब्रिज के बारे में हम जानते हैं, हावड़ा ब्रिज जिसे रविंद्र सेतु ब्रिज, ब्रिज भी कहा जाता है, हावड़ा जिसे रविंद्र सेतु ब्रिज भी कहा जाता है, it is situated on, it is situated on Hooghly river. ठीक है बेटा, so these are some tributaries and distributary of Ganga river. Okay, अब हम बात करते हैं गंगा रिवर के ऊपर बने हुए डैम्स के बारे में कि कौन-कौन सा डैम गंगा नदी के ऊपर बना हुआ है। तो गंगा रिवर के ऊपर सबसे पहला, गंगा की ट्रिब्यूटरी के ऊपर इंडिया का सबसे ऊंचा डैम बना हुआ है, highest dam, highest dam of India Tehri dam Bhagirathi नदी के ऊपर बना हुआ है। रामगंगा यूके उत्तराखंड के अंदर रामगंगा नदी के ऊपर बना हुआ है रामगंगा बांध। कोसी, कोसी नदी के ऊपर बना हुआ है रिहंद डैम, रिहंद के ऊपर बना हुआ है। बाण सागर डैम बना हुआ है आपका सोन नदी के ऊपर। ये जॉइंट प्रोजेक्ट बना हुआ है मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है, but it is the joint product project of Uttar Pradesh, Bihar and Madhya Pradesh. इन तीनों का जॉइंट प्रोडक्ट है, सहडेल शहडोल जिले में बना हुआ है। इसके बाद आया माता टीला। माता टीला को राजघाट भी बोलते हैं। राजघाट, रानी लक्ष्मी, रानी लक्ष्मी बाई सागर, ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई सागर कहां पर? MP and UP border, Madhya Pradesh का अशोकनगर और उत्तर प्रदेश का ललितपुर, इन दोनों की बॉर्डर पर बना हुआ है माता टीला डैम। फिर इसके बाद आता है चंबल। चंबल के ऊपर गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर और दामोदर, दामोदर नदी के ऊपर बना हुआ है दामोदर डैम, ठीक है, Damodar river valley project Damodar नदी के ऊपर बना हुआ है। आजाद भारत के पहले प्रोजेक्ट्स में से एक आता है दामोदर रिवर वैली प्रोजेक्ट, ठीक है, इसे कनड्डा डैम भी कहते हैं। इसकी एक और ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है मयूराक्षी, ठीक है, उसके ऊपर बना हुआ हुआ है मयूराक्षी डैम। चलिए अब, अब हिमालयन रीजन की तीसरी नदी, हमने हिमालय की दो नदी कर ली बेटा, अब हिमालयन रीजन की तीसरी नदी की बात करते हैं। उस तीसरी नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र। क्या नाम है बेटा? ब्रह्मपुत्र। तो ब्रह्मपुत्र नदी को अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी को अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है।
ये इस ब्रह्मपुत्र नदी का ओरिजिन होता है तिब्बत के अंदर। तो तिब्बत से जहां पर ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है वहां पर उसे शांगपो नाम से जाना जाता है। जहां से ये निकलती है तिब्बत से बेटा, वहां पर इसे शैंगपो नाम से जाना जाता है। शैंगपो का मतलब होता है ऐसा चीज जो सबको पवित्र कर दे, ऐसा जो सबको पवित्र कर दे, द प्यूरिफायर। ठीक है, तो सैंगपो तिब्बत के अंदर इसे कहा जाता है। जैसे ही नदी चाइना के अंदर एंटर होती है, मतलब तिब्बत से ईस्टर्न पार्ट में एंटर होती है, तिब्बत के ईस्टर्न पार्ट और मेनलैंड चाइना में, वहां पर इसे यारलुंग जैंगपो, यारलुंग जैंगपो नाम से जानते हैं। नोट करो। फिर नदी, फिर जब ब्रह्मपुत्र नदी इंडिया के अंदर आती है, ऐसे बहते हुए ये तिब्बत से बही ईस्टर्न तिब्बत में, फिर यहां से यू टर्न मार के नामचा बारवा से, कहां से, नामचा, यहां से इस तरफ गई और ऐसे इधर आई, तो नामचा बारवा से इसने यू टर्न लिया और यू टर्न लेने के बाद जैसे ये आसाम के अंदर एंटर होती बेटा, तो आसाम के अंदर आने के बाद इसे नाम दिया जाता है ब्रह्मपुत्रा। ब्रह्मपुत्रा मतलब ब्रह्मा जी का बेटा। भारत की ऐसी दो नदियां हैं, एक तो सोन नदी और एक ब्रह्मपुत्र नदी, जिन नदी को मेल नेम दिए गए, मतलब इनको मेल पुरुष नाम दिया गया है। ठीक है, इसके बाद आती है जब यह बांग्लादेश के अंदर एंटर करती है, तो बांग्लादेश के अंदर एंटर करते से ही ब्रह्मपुत्रा नदी को जमुना कहा जाता है। जैसे ही ब्रह्मपुत्रा बांग्लादेश के अंदर एंटर होती है, वहां पर इसे एक नया नाम दिया जाता है, दैट इज जमुना। और जब जमुना, जब जमुना मिल जाती है पद्मा से, पद्मा कहां बनी थी मुझे बताओ तो जरा, ये यहां बनी पद्मा, ये देखो रिवर पद्मा। मैंने क्या बोला था, गंगा रिवर का नाम पद्मा हो जाएगा कब, जब गंगा रिवर बांग्लादेश में एंटर करेगी तो। तो गंगा बनी पद्मा और पद्मा मिली जब जमुना से, जब पद्मा मिलती है जमुना से, ठीक है, कहां पर आखिरी में ये जमुना बाद में जाकर के मिल जाती है पद्मा से, और फिर ये कंबाइनली पद्मा कहलाते हुए नीचे जाती है और गंगा और ब्रह्मपुत्रा साउथ में जाकर बांग्लादेश के विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है और उस सबसे बड़े डेल्टा का नाम है सुंदरबन का डेल्टा। क्या नाम है बच्चा जी? उस विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का नाम है द सुंदरबन डेल्टा। चलिए आगे बात करते हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी कहां से निकलती है। तो Brahmaputra originated from lake Mansarovar Kailash range. तो बेटा जी इस कैलाश रेंज मानसरोवर से हम तीन नदी अभी तक निकाल चुके हैं। थोड़ा गौर फरमाइए, पास्ट में जाइए। सबसे पहली नदी जो हमने निकाली थी दैट इज दी सतलज नदी। दूसरी हमने निकाली थी इंडस रिवर, एक्चुअल में सबसे पहले इंडस, फिर सतलज रिवर और तीसरी ब्रह्मपुत्र। तो इंडस, सतलज और ब्रह्मपुत्र ये तीनों ही नदियां एक पहाड़ के कैलाश रेंज के अलग-अलग कोनों की तरफ जाती है। तो यहां पर जो ड्रेनेज पैटर्न बनेगा that is radial outward drainage pattern. यहां पर जो ड्रेनेज पैटर्न बनेगा that is radial outward drainage pattern, मतलब यहां पर सेंट्रीफ्यूगल पैटर्न बनेगा कि एक सेंटर से नदियां निकल निकल कर अलग-अलग दिशा के अंदर बहती है। तो वहीं से निकलती लेक मानसरोवर कैलाश रेंज से ब्रह्म जी, ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है बेटा, okay. Where it is termed as Tsangpo, जिसके बारे में पढ़ा था हमने, वहां पर इसे क्या कहा जाता है? शैंगपो कहा जाता है। It form a rectangular pattern. मैंने आपको कहा कि यूटर्न मारेगा क्या, ये देखो यूटर्न, तो इसी यूटर्न के कारण इसे क्या कहा जाता है? रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न, जो 90 डिग्री से बेंड करता है। It is much wider in Assam. Assam के अंदर जाने के बाद बेटा ब्रह्मपुत्र बहुत बहुत ज्यादा वाइडर हो जाती है, इतनी वाइडर हो जाती है कि even the world's largest delta, even the largest delta of the world, जिसका नाम है, sorry, even world's largest riverine island, world का लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड जिसका नाम है माजुली, वो माजुली नाम का रिवराइन आइलैंड ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर आसाम में बना हुआ है। ये रिवराइन आइलैंड ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर आसाम के अंदर बना हुआ है। ठीक है, okay. Brahmaputra plains are found in Assam. जैसा कि मैंने बताया यहां पर ब्रह्मपुत्रा के मैदान मिलेंगे, जैसे गंगा के मैदान है और इंडस के मैदान है। Indus and Ganga forms world largest delta, जिसका नाम है सुंदरबन। इस रीजन के अंदर, इस रीजन के अंदर ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है, सुंदरबन का डेल्टा। ठीक है, इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज के बारे में बात करते हैं तो इसकी मेन ट्रिब्यूटरीज है धनसिरी, लोहित, दिहांग, दिबांग। ठीक है, कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज है जो इसको लेफ्ट हैंड साइड से ज्वाइन करती है? तो लेफ्ट हैंड साइड से ज्वाइन करने वाली धनसिरी, लोहित और दिबांग, ये इसको लेफ्ट हैंड साइड से ज्वाइन करती है। वहीं इसी नदी को राइट हैंड साइड से कौन सी रिवर ज्वाइन करेगी? तो सुबनसिरी, मानस और तिस्ता, ये तीनों नदी इसको राइट हैंड साइड से ज्वाइन करेगी। मानस नदी के किनारे पर रॉयल मानस नेशनल पार्क बना हुआ है। तिस्ता सिक्किम से निकलती है और सुबनसिरी, लोअर सुबनसिरी जिले से निकलती है अरुणाचल प्रदेश से। ठीक है, तो ये नदियां इसे ज्वाइन करेंगे। तो this is all about the, this is all about the Brahmaputra river. और इंडस रिवर, गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्रा रिवर, इन तीनों को कंप्लीट करते से ही बेटा हमने इंडिया की पेरेनियल रिवर को, इंडिया की हिमालयन रिवर को कंप्लीट कर लिया। अब हम इस इंडिया की सदर्न रिवर्स की बात करेंगे जो पेनिनसुलर इंडिया के अंदर बहती है। तो एक एक करके हम सारी पेनिनसुलर रिवर्स को डिस्कस करेंगे। यहां पर पेनिनसुलर रिवर्स ये वो नदियां है जो हमारे इस इन्वर्टेड ट्रायंगल के अंदर आती है। जो इन्वर्टेड ट्रायंगल हमने पढ़ा था, इस इन्वर्टेड ट्रायंगल के अंदर जो रिवर्स आती है उन्हें हम पेनिनसुलर रिवर्स कहते हैं। These rivers are older than Himalayan rivers. जो हिमालयन रिवर्स है बेटा, उन हिमालयन रिवर से ये रिवर्स ओल्डर है। मतलब जब हिमालय नहीं बना था, जब इंडियन प्लेट कोलाइड नहीं हुई थी, उस वक्त से ही ये नदियां बहती है। तो these rivers are older than the Himalayan river and smaller than the Himalayan river. अब हिमालय में हमने इंडस रिवर को जाना, गंगा रिवर को जाना, ब्रह्मपुत्र को जाना, ये तीनों बहुत बड़ी बड़ी नदियां हैं। बट पेनिनसुलर रिवर्स जो है ये छोटी छोटी नदियां, ये इतनी बड़ी बड़ी नदियां नहीं है। These rivers are divided into east and west. ये जो नदियां है ना बेटा, इन नदियों को हमने ईस्ट और वेस्ट दो भागों में विभाजित किया है। ठीक है, ईस्ट और वेस्ट दो भागों में विभाजित किया से क्या मतलब? इस बात से ऐसा मतलब है बेटा कि कुछ नदियां ईस्टर्न साइड आती, जैसे आपको यहां पर दिखाई दे रहा महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये पूरब की तरफ आती है। और वो नदियां जो पश्चिम की तरफ जाती है उसमें है नर्मदा नदी, ताप्ती नदी। ठीक है, तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहली पेनिनसुलर रिवर्स की हम बात करें तो सबसे पहली पेनिनसुलर रिवर है Mahanadi river. Mahanadi river great river, Mahanadi river जिसे हम ग्रेट रिवर भी कहते हैं, महानदी रिवर ओरिजिनेट होती है छत्तीसगढ़ से। महानदी रिवर कहां से ओरिजिनेट होती है? छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले से। यहां पर लिखा हुआ है बेटा, छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले से दंडकारण्य के जंगलों से, दंडकारण्य के जंगलों से, छत्तीसगढ़ के रायपुर जिलों से किस एलिवेशन से? 442 की ऊंचाई से। जो पठार है दंडकारण्य का प्लेट्यू, जहां पर सीता माता को वनवास दिया, जहां पर सीता माता और भगवान राम वनवास में गए थे, उसी दंडकारण्य वन से, उसी दंडकारण्य के प्लेट्यू से ये नदी ओरिजिनेट होती है 442 मीटर की हाइट से और पूर्व की तरफ फ्लो करती है।
महानदी रिवर का जो बेसिन है वो मेनली छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, इन दोनों राज्य के अंदर आता है, ठीक है। और ये हमारे पेनिनसुलर इंडिया की तीसरी सबसे बड़ी नदी है, याद रहे बेटा, पेनिनसुलर इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट रिवर है, ठीक है। ओके, इस पॉइंट को हमें याद रखना। संबलपुर, संबलपुर मतलब यहां पर, संबलपुर नाम की जगह पर इंडिया का सबसे लंबा man made dam, India largest man made dam is formed on Mahanadi river on Sambalpur district of Orissa, और वो डैम जो 25 किलोमीटर लंबा है एक एंड से, ठीक है। कौन सी नदी के ऊपर है? महानदी द ग्रेट रिवर के ऊपर ये डैम बना हुआ है। महानदी की ट्रिब्यूटरीज की बात कर ले तो महानदी की ट्रिब्यूटरीज के नाम लिखिए बेटा। हसदेव, हसदेव कहां से निकलती? अमरकंटक के एकदम नजदीक से, जहां से सोन नदी, जोहिला नदी और नर्मदा नदी निकलती, वहां से निकलती हसदेव। हसदेव के बाद अगली आती मंद, हसदेव के बाद अगली आती मंद, मंद के बाद जोंक, जोंक के बाद ओंग और तिल। इन तीन चार नदियों को आप लर्न कर सकते हो, इन पांचों नदियों को जो महानदी की इंपॉर्टेंट रिवर्स के अंदर आएंगे, ठीक है। चलिए, पुरी, पुरी को जानते हैं, Jagannath Puri, one of the main pilgrimage station of India. हमारे चार धामों में से एक और इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट एक पिलग्रिमेज स्टेशन जगन्नाथपुरी। पुरी इसी महानदी के मुहाने पर बना हुआ है। साथ ही साथ पारादीप पोर्ट, पारादीप पोर्ट भी इसी के मुहाने पर आता है बेटा, पारादीप पोर्ट भी, ठीक है, याद रख लेना, इंडिया की ईस्टर्न कोस्ट पर बना हुआ है। अगला आता है Godavari river. Godavari river south India की सबसे बड़ी नदी है, पेनिनसुलर इंडिया की सबसे बड़ी नदी है Godavari river. It is known as Dakshin Ganga, इसे हम दक्षिण गंगा कहते हैं। दक्षिण भारत की गंगा की हम बात करें तो वो होती है हमारी रिवर कौन सी जिसे हम दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं, that is your Kaveri river. और दक्षिण गंगा कहलाती है आपकी गोदावरी नदी। इसे वृद्ध गंगा भी कहते हैं, मतलब बूढ़ी गंगा। इस गोदावरी नदी को हम बूढ़ी गंगा भी कहते हैं बेटा। ये कहां से ओरिजिनेट होती है? It originated from Trimbakeshwar plateau. कहां से? त्र्यंबकेश्वर के पठार से ओरिजिनेट होती है, वेस्टर्न घाट से, ठीक है, याद रखना, त्र्यंबकेश्वर के पठार वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट होती है, नासिक जिला महाराष्ट्र से।
The major urban centre on the Godavari river is Nagpur, Aurangabad, Nashik और राजमुंद्री। ये चार जगह इसके किनारे पर, इसकी ट्रिब्यूटरी इसके किनारे पर इंपॉर्टेंट सेंटर्स बने हुए हैं, जो कि इंडस्ट्रियल अर्बन सेंटर है। इसकी ट्रिब्यूटरी की बात करें बेटा तो पूर्णा, पेणगंगा, वर्धा, वेणगंगा, इंद्रवती और Sabari. These are the left bank tributary of Godavari. कौन सा? पूर्णा, पेणगंगा, वर्धा, वेणगंगा, इंद्रवती और प्राणहिता। इसी के साथ एक और नदी आती है जिसका नाम है प्राणहिता, वो भी इसकी एक ट्रिब्यूटरी है। अगर इसकी सदर्न साइड या फिर राइट बैंक ट्रिब्यूटरी की बात करें बेटा तो प्रवरा, मंजीरा और मन्यार, ये इसकी साउथ बैंक ट्रिब्यूटरी है। किसकी? गोदावरी नदी के साउथ बैंक ट्रिब्यूटरी के नाम मैंने आपको बता दिए। ठीक है, बात समझ में आ गई। मेजर अर्बन सेंटर कौन सा बना? नागपुर, औरंगाबाद, नासिक और राजमुंद्री, ये मेजर अर्बन सेंटर इसके किनारे पर बने हुए हैं। एक और बात बता दूं, राजमुंद्री में आकर गोदावरी दो भाग में टूटी जा, टूट जाती, एक वशिष्ठ गोदावरी और दूसरा गौतमी गोदावरी। इन दो भागों में ये टूट जाती है बेटा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। अगला आ जाता Krishna river. Krishna is the second largest east flowing river of India. Largest कौन सी हो गई? लार्जेस्ट तो हो गई आपकी Godavari. It is the second largest east flowing river of India. Bharat की second largest east flowing river है कौन सी रिवर? कृष्णा रिवर। तो Krishna river is the second largest east flowing river of India. Krishna river rise from Mahabaleshwar. याद रखना, महाराष्ट्र के सातारा जिले में महाबलेश्वर से के अंदर जो वेस्टर्न घाट है सह्याद्री रेंज, महाबलेश्वर से 1336 मीटर की ऊंचाई जोर विलेज, जोर नाम के गांव से ओरिजिनेट होती है नदी और पूर्व की तरफ बहती है। इसके राइट बैंक ट्रिब्यूटरी की मैं बात करूं तो कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, ठीक है, मलप्रभा और तुंगाभद्रा। ये क्या है? These are the right bank tributary of Krishna river. वहीं कृष्णा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी की बात करें तो Bhima, Musi, Bhima and Musi, these both are the left bank tributary of Krishna river. ठीक है, तुंगभद्रा के किनारे हिस्टोरिकल सिटी हम्पी बनी हुई है। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी इसी नदी के किनारे पर बनी हुई है। कृष्णा के बाद अगली नदी आती है, यहां पर जिसका नाम लिखा हुआ है ये गलत लिखा है, अगली है कावेरी।
अगली नदी आती कावेरी। तो Kaveri river rises at an, Kaveri river कहां से निकलती है? तो Kaveri river rises at an elevation of 1341 metre from the mean sea level. समुद्र की सतह से तेरह सौ इकतालीस, 1341 मीटर की ऊंचाई से ताल कावेरी नाम के एक तालाब से, ताल कावेरी नाम के एक तालाब से ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों में कुर्ग जिले से, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों में कुर्ग जिले से निकलती है कौन सी नदी आपकी? कावेरी नदी। ठीक है, दक्षिण भारत की गंगा भी इसे कहा जाता है। दक्षिण की गंगा हो गई गोदावरी और दक्षिण भारत की गंगा हो गई आपकी कावेरी रिवर। ठीक है, the total length of Kaveri river is 800 kilometre. जहां से ओरिजिन होती है और जहां कंप्लीट होती है वहां तक कावेरी रिवर की टोटल लेंथ है बेटा 800 किलोमीटर। ये जो डेल्टा है कावेरी रिवर का, कावेरी रिवर के डेल्टा को गार्डन ऑफ साउथ इंडिया कहा जाता है बेटा। इस साउथ इंडिया का गार्डन इसे कहा जाता है। किसे? कावेरी रिवर के इस खतरनाक डेल्टा को गार्डन ऑफ साउथ इंडिया कहा जाता है। इसकी left bank tributary Hemavati, Shimsha and Arkavathi है और इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी काबिनी और अमरावती है। ये पॉइंट हमें याद रखना है। कौन कौन सा? Right bank, left bank tributary Hemavati, Shimsha और अर्कावती, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी काबिनी और अमरावती। ठीक है, ये था कावेरी रिवर के बारे में। Small east flowing river of India, ऐसी कुछ छोटी छोटी नदियां हैं जो कि पूरब में इंडिया से बहती है। ठीक है, पहली है पेन्नर रिवर। पहली कौन सी नदी है? पेन्नर रिवर। तो पेन्नर रिवर कहां से निकलती है? पेन्नर रिवर निकलती है नंदी हिल्स से, कर्नाटक में, और 560 किलोमीटर के साथ साथ पूरब की तरफ बहकर बंगाल की खाड़ी में अपना पानी विसर्जित करती है। फिर आती है ब्रह्माणी नदी। ब्रह्माणी नदी नॉर्थ कोयल और शंख नदी से मिलकर बनती है। छोटा नागपुर प्लेट्यू से नॉर्थ साउथ कोयल निकलती है और शंख, इनसे मिलकर के बनती है। 480 किलोमीटर की का रास्ता तय करके बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है। कौन सी नदी आपकी? ब्रह्माणी। इसके बाद सुबर्ण रेखा। सुबर्ण रेखा नदी भी छोटा नागपुर प्लेट्यू झारखंड से निकलती, 470 किलोमीटर पार करके बे ऑफ बंगाल के अंदर जाकर के अपना वाटर डिस्चार्ज कर देती है। ठीक है, कौन सी? सुबर्ण रेखा बेटा, याद रखना। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट रिवर है जिसका नाम है ऋषिकुल्या। ऋषिकुल्या नदी जो है ये एक इंपॉर्टेंट नदी है जिसकी लंबाई है 165 किलोमीटर एरिया की, 165 किलोमीटर एरिया इसकी लंबाई है। इसी के ऊपर इंडेंजर्ड ओलिव रिडली टर्टल्स आते हैं हर साल, ठीक है, और मास नेस्टिंग करते हैं, मतलब अंडे देते हैं, मास नेस्टिंग करते हैं। कौन सी नदी के ऊपर? ओलिव रिडली टर्टल ऋषिकुल्या नदी के ऊपर मास नेस्टिंग करते हैं। ठीक है बेटा, ये ओलिव रिडली टर्टल है जो आपको यहां पर दिखाई दे रहे, इनको लोकल लैंग्वेज के अंदर अरीबाड़ा कहते हैं।
लोकल लैंग्वेज में इन्हें अरीबाड़ा कहते हैं। अब वेस्ट फ्लोइंग रिवर की बात करें तो यहां पर आपको रेड कलर से मैप के अंदर लूनी, ठीक, माही, साबरमती, नर्मदा, ताप्ती ऐसी नदियां दिखाई दे रही है जो वेस्ट तरफ फ्लो करती है। सबसे पहले नर्मदा रिवर की बात करते हैं। नर्मदा रिवर अमरकंटक के प्लेट्यू से निकलती है, मैकाल की पहाड़ी से ग्यारह सौ, तेरह सौ बारह किलोमीटर की लंबाई तय करती है। तेरह सौ बारह किलोमीटर की लंबाई तय करने के बाद अपना सफर कंप्लीट करती है और पानी डिस्चार्ज कर देती है खंबात की खाड़ी के अंदर। ये तीन प्रमुख राज्यों से बहती है बेटा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, इन तीनों राज्यों के अंदर ये नदी बहती है। और ये नदी सतपुड़ा के साउथ में, विंध्याचल के नॉर्थ में, रिफ्ट वैली के अंदर से बहती है। मतलब यहां पर इसके अंदर ये नदी बहती है, ठीक है, रिफ्ट वैली के अंदर ये रिवर फ्लो करती है। कौन सी आपकी? नर्मदा रिवर। बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है, इसके ऊपर बने हुए डैम का नाम लिख लो। सबसे पहला डैम बारगी डैम, जबलपुर, एमपी के अंदर। दूसरा महेश, दूसरा आ जाएगा आपका इंदिरा सागर, कहां पर? खंडवा, एमपी। तीसरा आ जाएगा ओमकारेश्वर, कहां पर? खंडवा, एमपी। चौथा आ जाएगा महेश्वर, कहां पर? जा रहे हो क्या? टाटा बाय बाय, आराम से जाना। खरगोन, एमपी। ठीक है, कहां पर आ जाएगा? खरगोन, एमपी के अंदर। तो इतने सारे इसके ऊपर डैम बने हुए हैं। और अंत में आ जाएगा सरदार सरोवर। कहां पर है सरदार सरोवर बांध? तो सरदार सरोवर बांध बना हुआ है गुजरात के अंदर। इसी बांध के चक्कर में नर्मदा बचाओ आंदोलन चला था बेटा। कौन से बांध के चक्कर में? सरदार सरोवर बांध के चक्कर में। ठीक है, इसके बाद आता माही रिवर। माही रिवर का ये वाला थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, इसको आप हटा लेना, मैं दूसरा लिख देता हूं।
Mahi river. तो माही रिवर कहां से निकलती है? धार से, मध्य प्रदेश और अरेबियन सी के अंदर जाकर के वाटर डिस्चार्ज करती है। It cut Tropic of Cancer twice, दो बार ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को काटती है माही रिवर। ठीक है, इसके बाद अगला आता ताप्ती रिवर। ताप्ती रिवर कहां से निकलती है? तो ताप्ती रिवर और Tapi is a river in central India. Central India की एक नदी है ताप्ती रिवर और तापी, दोनों ही इसके नाम है। ठीक है, विच फ्लो वेस्टवर्ड, जो वेस्टर्न साइड फ्लो करती है, which flow westward before draining into the Arabian Sea. Arabian Sea में गिरने से पहले वेस्टवर्ड फ्लो करती है और अपना वाटर अरेबियन सी के अंदर जाकर के डिस्चार्ज कर देती है। इस ताप्ती रिवर के ऊपर बना हुआ है, ये ताप्ती रिवर ओरिजिनेट होती है मुल्ताई से। कहां से? मुल्ताई से। ये जो जगह आपको दिखाई दे रही मध्य प्रदेश के अंदर, ये जगह दिस इज मुल्ताई बैतूल। तो इसी मुल्ताई बैतूल से ताप्ती रिवर निकलती है और अपना वाटर डिस्चार्ज करती है बे गल्फ ऑफ खंबात के अंदर, ठीक है, या फिर अरेबियन सी के अंदर। इसी ताप्ती रिवर को सूर्यपुत्री के नाम से भी जाना जाता है बेटा। कौन से नाम से जाना जाता है इसको? सूर्यपुत्री के नाम से जाना जाता है। ताप्ती रिवर के ऊपर एक डैम बना हुआ है जिसका नाम है Ukai dam. Ukai dam is situated on Tapti river और उकाई डैम जो है वो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र दोनों का जॉइंट प्रोजेक्ट है। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का जॉइंट प्रोजेक्ट है आपका उकाई डैम। बात समझ में आ गई? हाँ जी सर, ओके। अगला आता Luni river. The Luni is the largest river in Thar desert. आपका जो थार डेजर्ट है उस थार डेजर्ट की सबसे बड़ी नदी का नाम है लूनी रिवर। सबसे बड़ी रिवर कहां की? थार डेजर्ट की। ये वाला जो भाग आपको दिखाई दे रहा है ना बेटा, ये वाला part, this is the Thar region. India का एकमात्र जो मरुस्थल है वो है थार रीजन। यहां पर ये जो जगह आपको दिखाई दे रही, दिस वन, बालतोड़ की जगह, इस बालतोड़ के ऊपर ऊपर तक, इधर इस बालतोड़ के ऊपर ऊपर इस वाले एरिया के अंदर रिवर का पानी रहता है मीठा। यहां पर पानी कैसा होता है? मीठा। कहां से? जहां से रिवर ओरिजिनेट होती है, मतलब अजमेर से ओरिजिनेट होती अरावली माउंटेन से, वहां से लेकर के तो बालतोड़ तक इसके अंदर मीठा पानी होगा, और बालतोड़ से लेकर के तो रण ऑफ कच्छ तक इसके अंदर खारा पानी मिलेगा। ठीक है, ये एक ऐसी नदी है जो किसी दूसरे समुद्र, किसी दूसरी नदी, किसी दूसरे तालाब में जाकर खत्म नहीं होती, बट अपने आप धरती के अंदर डिसअपियर हो जाती है, एक मार्शी लैंड के अंदर। इस तरह के इकोसिस्टम, इस तरह के रिवर सिस्टम को, ड्रेनेज सिस्टम को एंडोरहिक ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं। कौन सा drainage system? Endorheic drainage system कहते हैं। ठीक है बच्चा, कहां जाकर के खत्म हो रही है ये? मार्शी लैंड में खत्म हो रही है, वो भी रण ऑफ कच्छ के अंदर। बात समझ में आ गई? हाँ जी सर, ओके। चलिए आगे बढ़ते। Next is Sabarmati river.
साबरमती रिवर कहां से निकलती है? तो साबरमती रिवर भी अरावली से निकलती है। मतलब ये वाला भाग बेटा, राजस्थान का ये जो पार्ट है ना, ये वाला, यहां से निकलती है, वो फ्लो करके आते हुए गुजरात होते हुए रण ऑफ कच्छ के पास से अपना पानी अरब सागर में डाल देती है। कौन सी रिवर? साबरमती रिवर। कहां से निकलती है? अरावली हिल से निकलती है, सात सौ बासठ मीटर की ऊंचाई से, ठीक है, तेपुर नाम के गांव से, जो राजस्थान के अंदर एक फेमस टूरिस्ट स्टेशन और एक फेमस डिस्ट्रिक्ट है उदयपुर, वहां पर है तेपुर नाम का गांव, वहां से निकलती है। इसकी टोटल लंबाई की बात करें इसके ओरिजिन से लेकर इसके एंड तक, तो वो है तीन सौ इकहत्तर। टोटल लंबाई कितनी इसकी? तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर की इसकी टोटल लंबाई है बेटा, किसकी? साबरमती रिवर की, ठीक है। इसके बाद आती पेरियार रिवर। तो Periyar river is the longest river of Kerala. Kerala की सबसे लंबी रिवर है पेरियार रिवर, जो कि तमिलनाडु से निकलती है। पेरियार रिवर केरला की सबसे लंबी रिवर है, पर निकलती कहां से? तमिलनाडु से निकलती है। इसे केरल की लाइफलाइन भी कहते हैं बेटा, इस नदी को हम केरल की लाइफलाइन भी कहते हैं। और अंत में जाकर के ये अपना वाटर वेम्बनाड लेक के अंदर डिस्चार्ज कर देती है। वेम्बनाड नाम का जो तालाब है, उस तालाब के अंदर जाकर के ये अपना वाटर डिस्चार्ज कर देती है। क्या नाम है? पेरियार रिवर। इसी रिवर के ऊपर एक डैम बना हुआ बच्चा, जिसका नाम क्या है? मुल्ला पेरियार। मुल्ला पेरियार डैम इसी रिवर के डैम ऊपर बना हुआ है। क्या नाम है बेटा? मुल्ला पेरियार डैम। कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? इसी रिवर के ऊपर बना हुआ है, पेरियार रिवर के ऊपर। जी बच्चा जी, हाँ जी सर, समझ में आ गया, ओके ठीक है। अब दोनों ही नदी हो गई, पेनिनसुलर रिवर भी हो गई, पेरेनियल रिवर भी हो गई। हम लास्ट दो क्लास से इनको डिस्कस कर रहे हैं, आज हमारा ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। पेरेनियल रिवर के बारे में भी जान लिया, पेनिनसुलर रिवर के बारे में जान लिया। अब इन दोनों रिवर में क्या डिफरेंस है उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। पहला हिमालयन रिवर है और दूसरी पेनिनसुलर रिवर है। Himalayan river is perennial river, बारह मासी नदियां, and peninsular river are seasonal river, मतलब मौसमी नदियां। ये कौन सी है? सीजनल है। और पेरेनियल क्या है? बारह मासी है। हिमालयन रिवर जो है इनका बेसिन बहुत बड़ा है, मतलब बहुत लंबा एरिया कवर करती है और लंबा बेसिन है। इनका बेसिन थोड़ा छोटा है, इनका बेसिन थोड़ा छोटा है। Long from the source to the union, जहां से ये निकलती है और जहां जाकर समाप्त होती है वहां तक इसका रास्ता बहुत लंबा होता है। और small from the source of origin to the union, ये छोटी होती है, इतनी बड़ी नहीं होती। हिमालय नदी जैसे गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, इंडस नदी, ये सब बड़ी बड़ी नदियां हैं। और ये जो नदियां हैं ये छोटी छोटी नदियां, ठीक है। Less number of rivers flows into the ocean, मतलब हिमालयन नदियों में तीन नदियां हैं जो सिर्फ ओशन में जाती, इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्र। बट पेनिनसुलर इंडिया के अंदर महानदी, कृष्णा, कावेरी, ताप्ती, नर्मदा, माही, पेन्नर, पेरियार, मांडवी, साबरमती, ब्रह्माणी, ठीक है, इतनी सारी नदियां जाती है इसके अंदर। लेस नंबर ऑफ रिवर और मोर नंबर ऑफ रिवर, ठीक है। डीप गॉर्ज, बड़ी बड़ी खाइयां बनाती है अपने रास्तों के अंदर। वैली आर शेलो, इनकी छोटी होती शेलो, शेलो वैली होती, और इनकी वैली हिमालयन रिवर की डीप गॉर्ज होती, गॉर्ज मतलब खाइयां बड़ी बड़ी, जैसे इंडस गॉर्ज, ठीक है। फिर इसके बाद है navigation in their mature stage. ये रिवर जो होती है इनकी मैच्योर स्टेज में और उसके बाद ये नेविगेबल होती है। इनके ऊपर कई सारे रास्ते बने हैं, मतलब वाटरवे वन, वाटरवे टू, वाटरवे थ्री इनके ऊपर बने हुए। नॉट नेविगेबल, इनके ऊपर नेविगेशन इतना आसान नहीं होता क्योंकि छोटी छोटी होती है और बड़ी बड़ी चट्टानों के बीच से होकर के गुजरती है, तो इतना अच्छा पार्ट डेवलप नहीं हो पाता। फॉर्म लार्ज डेल्टा, बड़ा सा डेल्टा बनता है इन नदियों का, एंड फॉर्म स्मॉलर डेल्टा, और पेनिनसुलर रिवर का डेल्टा छोटा होता है या फिर एस्चुरी होती है, ठीक है बेटा। अब कुछ क्वेश्चंस लगाते हैं जो इन रिवर से रिलेटेड हैं। कुछ क्वेश्चंस हम अभी करेंगे और कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क दूंगा, ठीक है बेटा। स्टार्ट करें, चलिए तो शुरू करते हैं। कौन कोई क्वेश्चन, सबसे पहला, which of the following river as well as end in the territory of India? कौन सी ऐसी नदी है जो भारत में ही शुरू होती है और भारत में ही खत्म हो जाती है? ब्रह्मपुत्र नदी कहां से ओरिजिनेट होती है? ब्रह्मपुत्र नदी ओरिजिनेट होती है आपके किस रीजन से? तिब्बत से। कहां से ओरिजिनेट हो गई? तिब्बत से। और कहां जाकर के खत्म होती है? तिब्बत से तो ओरिजिनेट हो गई और बांग्लादेश जाकर के खत्म होती है, मतलब ट्रांस बाउंड्री रिवर। इंडस तिब्बत से शुरू होती है, पाकिस्तान जाकर खत्म होती है। कोसी नदी तिब्बत से शुरू होती है, नेपाल होते हुए इंडिया के अंदर आती है। इतनी नदी तो गई, परंतु चंबल नदी मध्य प्रदेश में इंदौर से ओरिजिनेट होती है और राजस्थान में जाकर के खत्म हो जाती है। तो ये नदी सिर्फ हमारे देश में बहती, बाकी सारी दूसरे देश में भी जाती है। अगला, which of the following river is known as Dakshin Ganga? कौन सी नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? सो दक्षिण गंगा हम कहते हैं गोदावरी रिवर को। गोदावरी रिवर को दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न, Indira Sagar dam in Madhya Pradesh is built on which river? Madhya Pradesh के अंदर कौन सी नदी के ऊपर इंदिरा सागर बांध बना हुआ है? तो मध्य प्रदेश में कौन कौन सी नदियां बेटा? मध्य प्रदेश में हमने देखी थी माही, ताप्ती, नर्मदा, ठीक है। तो मैंने Indira Sagar dam, Maheshwar dam, Indira Sagar dam, Maheshwar dam, ये कौन सी नदी के ऊपर बताए थे आपको? So these are on the Narmada river. Chambal के ऊपर गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर। ठीक है, अगला question, Krishna Raja Sagar dam. Krishna Raja Sagar dam is located in Karnataka, is built on which river? Krishna Raja Sagar dam बड़ा डिस्प्यूटेड डैम है, कर्नाटका के अंदर कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? तो कृष्णा राजा सागर डैम, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, कृष्णा नाम देखते हुए हम टिक कर देते कृष्णा रिवर के ऊपर, परंतु परंतु Krishna Raja Sagar dam is built on Kaveri river in the state of Karnataka, और ये रिवर वाटर डिस्प्यूट के अंदर आता है। कृष्णा राजा सागर डैम कृष्णा रिवर के ऊपर है, जो तमिलनाडु और कर्नाटका के अंदर डिस्प्यूट का कारण है। बात समझ में आ गई बेटा? ओके, अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, name the largest river in South India. South India की सबसे बड़ी नदी, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, गोदावरी रिवर सबसे बड़ी नदी साउथ इंडिया की। अब इनमें से बताना है बेटा कौन सा इनकरेक्ट है। जैसे गोदावरी की ट्रिब्यूटरी वेणगंगा, कावेरी की भवानी, नर्मदा की अमरावती और कृष्णा की भीमा। तो कौन सा गलत है? नर्मदा रिवर की ट्रिब्यूटरी अमरावती नहीं है, Amravati the tributary of Kaveri, ये वाला गलत है। इसके बाद अगला question, which one among the following lake is situated on the west coast of India? Chilika, Ashtamudi, Pulicat और कोलेरू। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बच्चा देना है। अगला question, the place located at the confluence of Alaknanda and Bhagirathi. हमने इसे पढ़ा था कि अलकनंदा और भागीरथी के कोइन्फ्लुएंस पर कौन सा प्रयाग बना हुआ है। So it is the Dev Prayag which is located on the Alaknanda and Bhagirathi confluence. इनके कोइन्फ्लुएंस पर देव प्रयाग बना हुआ है। बात समझ में आ गई? Okay, next next is which river is called as Bengal sorrow. Bengal का सोरो कौन सी नदी को कहा जाता है? यमुना, दामोदर, नर्मदा, ताप्ती। कौन सी नदी को बंगाल का सोरो कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी आपको कमेंट करके बताना है। बिहार का सोरो कोसी को कहते हैं, तो बंगाल का सोरो किसे कहते हैं? अगला प्रश्न, Narmada river rises from. Narmada कहां से निकलती? नाग, अमरकंटक, नागपुर, माउंट आबू या फिर बैतूल। कहां से निकलती है? तो नर्मदा रिवर निकलती है अमरकंटक से। बड़ा प्यारा सिंपल सा क्वेश्चन है। अगला question, which Indian state is known as land of five river? पांच नदियों का राज्य कौन सा है? तो Punjab, Punjab is the name of five Indian rivers. पांच नदियों के नाम पर इसे दिया गया है बेटा, क्या नाम है? Punjab. So B will become the right answer. अगला, river Wardha is the tributary of. Wardha river कौन सी नदी की ट्रिब्यूटरी है? तो Wardha is the tributary of Godavari.
वर्धा, वर्धा के बाद आता आपका वेणगंगा, पेणगंगा, प्राणहिता, सिलेरू और Indravati. These are the tributary of Godavari river. Next, the longest river in the world is, विश्व की सबसे लंबी रिवर कौन सी है? नाइल रिवर, जो व्हाइट नाइल और ब्लू नाइल से मिलकर के बनती है, वो नाइल रिवर विश्व की सबसे लंबी रिवर है। So C will become the right answer. Which of the following river is not tributary of Ganga? इनमें से कौन सी गंगा की ट्रिब्यूटरी नहीं है? गोमती, गंडक, कोसी और चंबल। कौन सी नदी गंगा की ट्रिब्यूटरी नहीं है? तो चंबल रिवर गंगा की ट्रिब्यूटरी नहीं है, it is the tributary of Yamuna. Chambal river किसकी ट्रिब्यूटरी है? यमुना की ट्रिब्यूटरी है। ठीक है, बहुत बढ़िया। Next, which river is called as male river? कौन सी रिवर को मेल रिवर कहा जाता है? मेल रिवर, मेल रिवर का मतलब क्या होता है? मेल रिवर क्या वो पुरुष नदी है? नहीं, जिसका पुरुष नाम हो। तो ऐसी कौन सी रिवर है? तो हमारे पास जितने भी रिवर है उन रिवर्स में से दो रिवर ऐसी है, एक तो सोन रिवर, एक तो सोन रिवर और दूसरा आपकी ब्रह्मपुत्र। ये दोनों नदियों को मेल रिवर कहा जाता है बेटा। एक तो सोन रिवर और दूसरा ब्रह्मपुत्र रिवर, इन दोनों को मेल रिवर कहा जाता है। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र हमारा आंसर हो जाएगा बेटा। अगला, Chambal river flows through the state of, Chambal river कौन से राज्य से बहती है? तो चंबल रिवर, देखो चंबल रिवर निकलती इंदौर से है, नॉर्थवर्ड जाती है, राजस्थान और एमपी के बीच में बॉर्डर बनाती है, फिर राजस्थान में एंटर कर जाती है, फिर यहां से उत्तर प्रदेश में जाकर के इटावा में जाकर के यमुना से मिल जाती थी। It flows through Uttar Pradesh, Madhya Pradesh और राजस्थान, इन तीन राज्यों से यह नदी फ्लो करती है। कौन कौन से तीन राज्य? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। ठीक है बेटा। अगला प्रश्न, the alternate name of Brahmaputra is, Brahmaputra का ऑल्टरनेट नेम क्या है? तो ब्रह्मपुत्र नदी का ऑल्टरनेट नेम क्या तिस्ता है, क्या सैंगपो है, क्या गंडक है, क्या यमुना है? तो यमुना तो यमुना का नाम है, गंडक गंडक का नाम है, तिस्ता तिस्ता का नाम है, but Tsangpo is the alternate name of Brahmaputra river, जो इसे तिब्बत में नाम दिया गया है। जो इसे कहां नाम दिया गया है बेटा? तिब्बत में इसे यारलुंग शैंगपो के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है बेटा? बच्चा जी क्लियर है? सभी को इतना समझ में आ गया? हाँ जी सर, इतना तो हमको समझ में आ गया। अब सर कुछ और बताएं, आगे बताएं, कुछ और बताते हैं, आगे बताते हैं आपको। So Kolkata is situated on the bank of river. Kolkata कौन सी नदी के किनारे पर बना हुआ है? कलकत्ता जो कि वेस्ट बंगाल की राजधानी है, इसी के किनारे पर कलकत्ता पोर्ट भी है। So Calcutta port is situated on the bank of river Hooghly, on the bank of river Hooghly. Hooghly is the distributary of Ganga. कहां से अलग होती है बच्चा? मुर्शिदाबाद से ये अलग हो जाती है। कहां से अलग हो जाती है? मुर्शिदाबाद से ये अलग हो जाती है। ठीक है, इसी के किनारे क्या बना हुआ है? कोलकाता पोर्ट। दूसरा, इसी के ऊपर जो ब्रिज बना उसका नाम क्या है? हावड़ा। हावड़ा ब्रिज, रविंद्र सेतु इसी के किनारे पर बना हुआ है। ठीक है बेटा, okay. The multipurpose project on the river Sutlej is, Sutlej river के ऊपर मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जो बना हुआ है उसका नाम क्या है? तो Bhakra Nangal project. Bhakra Nangal is the multipurpose project situated on Sutlej river. Sutlej river के ऊपर जो मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट बना हुआ है उसका नाम क्या है? उसका नाम है Bhakra Nangal. Bhakra Nangal is the multipurpose project. कौन कौन से मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट? एग्रीकल्चर के काम आएगा, वन, मछली पालन के काम आएगा, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के काम आएगा, चौथा टूरिज्म, पांचवा ग्राउंड वाटर चार्ज, छठवा, ठीक है, ग्राउंड वाटर चार्ज, फिर छठवा इसके बाद क्या आएगा आपका? टूरिज्म हो गया, ग्राउंड वाटर चार्ज हो गया, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, फिशिंग हो गया, ड्राउट कंट्रोल, flood control, इतने सारे काम में, और एक इंपॉर्टेंट बायोडाइवर्सिटी, इतने सारे काम में इस्तेमाल होगा आपका भाखड़ा नांगल डैम, जो कि सतलज रिवर के ऊपर बना हुआ है। ठीक है, सभी में से कोई सा भी पॉइंट अगर आपको समझ में ना आए तो बता देना कमेंट करके, जितने भी पॉइंट्स लिखे हुए उसको मैं फिर से आपको री एक्सप्लेन कर दूंगा बच्चा। क्या कर दूंगा? री एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, इसके बाद which of the following river does not pass through Himachal Pradesh. इनमें से ऐसी कौन सी नदी है जो हिमाचल प्रदेश से पास नहीं होती है? बियास पास होती है, रावी पास होती है, सतलज पास होती है, बट चेनाब रिवर कश्मीर में बहती है। चेनाब हिमाचल प्रदेश से पास नहीं होती है। So B will become the right answer. हमारा सही जवाब हो जाएगा बी। ये हो गए हमारे क्वेश्चंस, मतलब यहां पर हमने हमारी इंडिया की सारी रिवर्स को पढ़ लिया। अब एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे, लेक्स। ठीक है, तो लेक्स यहां पर बता रखे किस किस एक्टिविटीज से लेक्स बनते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं लेक क्या होता है। लेक मतलब तालाब। तालाब छोटे भी हो सकते हैं, छोटे कितने छोटे हो सकते हैं, एक पौंड जितने, और बड़े भी हो सकते हैं। कितने बड़े? जैसे कि कैस्पियन सी, इतने बड़े भी। ठीक है, तो ये होते हैं लेक। जहां जमीन के ऊपर डिप्रेशन है, उस डिप्रेशन में जब पानी भर जाता है तो उसे हम तालाब बोलते हैं। अब तालाब कैसे बनते हैं? पहला तालाब बनता है टेक्टोनिक एक्टिविटी से। टेक्टोनिक एक्टिविटी से, जैसे कि आपका एक तालाब बना हुआ है टेक्टोनिक एक्टिविटी से, कौन सा तालाब बना हुआ है? टेक्टोनिक एक्टिविटी से कौन सा तालाब? जैसे रिफ्ट वैली, रिफ्ट वैली के अंदर लेक तंगानिका, लेक तंगानिका वो टेक्टोनिक लेक है। क्रेटर लेक का मतलब क्या होता है? जो ज्वालामुखी होती है ना, उसका जो माउथ होता है ना, इस माउथ में डिप्रेशन के कारण पानी भर जाए, इसे बोलते हैं क्रेटर लेक। जैसे कहां पर है? लोनार लेक आपका महाराष्ट्र के अंदर। ग्लेशियल लेक क्या होता है? जब ग्लेशियर पिघलते हैं तो वहीं ग्लेशियर माउंटेन के ऊपर छोटे छोटे तालाब भर जाते हैं, इन्हें ग्लेशियल लेक और टार्न लेक भी बोलते हैं। फ्लूवियल लेक क्या होते हैं? जो नदियों के कारण बनते हैं। फ्लूवियल लेक क्या होते हैं? जो नदियों के कारण बनते हैं, जैसे ऑक्सबो लेक, ऑक्सबो लेक है ना, जैसे रिवर ऐसे घूम घूम के जाती है ना, तो वहां से ऑक्सबो लेक अलग कर देती है, तो ये होते हैं फ्लूवियल लेक। एओलिन लेक क्या होते हैं बेटा? एओलिन लेक ऐसे लेक होते हैं जो एयर के थ्रू बनते हैं। जैसे डेजर्ट्स के अंदर एयर कहीं से निकल रही बार बार है ना, तो वहां पर एक डिप्रेशन क्रिएट कर देती है। डिप्रेशन मतलब लो लाइंग एरिया, हवा जब बहती है तेजी से तो वहां से लो लाइंग एरिया बनने के कारण जब उसमें पानी इकट्ठा हो जाता तो हो जाता आपका एओलिन लेक। इसके बाद आता एंड में लगून। लगून कहां बनता हम सभी जानते हैं कि हर तरफ से ये दिस इज द लगून, मतलब ये तो हो गया आपका समंदर पूरा, और समुंदर का पानी कोस्ट में कहीं चला जाए थोड़ा सा और वो समुद्र से एक सैंडबार से अलग हो, इसे हम लगून कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स होते हैं। कौन कौन से? Tectonic lake, crater lake, glacial lake, fluvial lake, aeolian lake और लगून्स। इतने प्रकार के लेक्स होते हैं। अब हम एक एक करके सभी लेक्स के बारे में स्टडी करेंगे। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट लेक अष्टमुडी लेक। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट लेक हमारा कौन सा है? अष्टामुडी लेक। अष्टामुडी लेक कहां पर आता है? अष्टामुडी लेक आता है Kollam district, Kollam district of Kerala. Kerala जो राज्य है उस केरल राज्य की कोल्लम डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है अष्टामुडी लेक। अष्टमुडी का मतलब होता है, अष्ट मतलब एट, अष्टमुडी मतलब एट ब्रांचेस, आठ ब्रांचेस से बना हुआ है ये लेक, ठीक है। इसकी, इस लेक की मल्टीपल ब्रांचेस है अष्टमुडी लेक की। It has been registered as a wetland, इसको वेटलैंड के फॉर्म में रजिस्टर किया गया है। जो हमारा देश है, हमारे देश में इंडिया जो है, इंडिया के एकदम वेस्टर्न यहां पर बना हुआ है ये लेक। कहां पर? केरल के अंदर, जो इंडिया का एकदम सदर्न पार्ट है वहां पर बना हुआ है ये अष्टमुडी लेक, और ये वेटलैंड के अंदर आता है। कौन सी वेटलैंड? रैमसर कन्वेंशन 1971 में जो हुआ था ईरान के अंदर, ईरान के अंदर 2 फरवरी में को हुआ था, second of February is celebrated as a wetland day. तो ये उसी के अंदर लिया गया है कौन सा? अष्टमुडी लेक। अगला आता है आपका, अगला आता है भीमताल, भीमताल लेक। भीमताल, नैनीताल, ये कहां आते हैं? भीमताल और नैनीताल लेक आता आपका कुमाऊं डिवीजन। कुमाऊं मतलब हिमालय का उत्तराखंड के अंदर आने वाला भाग। तो उत्तराखंड के अंदर आने वाला भाग हिमालय का कुमाऊं रीजन, इस रीजन के अंदर जैसे ये हिमालय है पूरा यहां से तक, तो यहां बना हुआ है उत्तराखंड के अंदर कुमाऊं, ठीक है। It is situated in the Bhimtal town. अगर आप कई सारे लोग कभी ट्रिप के ऊपर गए हो नैनीताल, भीमताल, यहां पर क्या होता है, मैं गया था एक बार ट्रिप पर नैनीताल स्कूल की तरफ से, तो मैंने क्या देखा था कि वहां पर एकदम प्यारा सा नील जैसा पानी है ना, और उस पानी के अंदर बहुत बड़ी बड़ी मछली थी। तो वो नैनीताल था। नैनीताल के साथ साथ यहां पर भीमताल है, ठीक है। तो Bhimtal is situated near the town of Bhimtal in Kumaon division. Kumaon division में आता उत्तराखंड के, ठीक है। It is fascinating lake with an island on the centre. इसके सेंटर में एक आइलैंड है, ये दिखाई दे रहा, तो इसके सेंटर में एक आइलैंड बना हुआ है। The Bhimtal town though ancient was never prominent because of the greater popularity of Nainital, ठीक है।
ये जो भीमताल का टाउन है इसको इतनी पॉपुलैरिटी नहीं मिली जितनी ने, नैनीताल के पाउंड को, पौंड को, नैनीताल के लेक को मिलती है। बट नाउडेज यहां पर बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं, इंटरनेशनल टूरिस्ट आते हैं इस भीमताल लेक के पास। अगला आ जाता आपका भोज, भोजताल। भोजताल कहां पर आता है? Located in the city of Bhopal. Madhya Pradesh की जो कैपिटल है बेटा, उस कैपिटल सिटी ऑफ मध्य प्रदेश के अंदर भोपाल का तालाब बना हुआ है। And it is also a part of wetland, it is also a part of wetland, ठीक है। मध्य प्रदेश के अंदर आता है ये, मध्य प्रदेश के अंदर आता है and it is a part of wetland. जो इंडिया का एकदम सेंटर पार्ट है ना बेटा, सेंटर पार्ट के अंदर ये आता है भोजताल। दूसरा, ये दो तरह के तालाब में बना हुआ, एक अपर लेक और एक lower lake. Upper lake lower lake दोनों एक दूसरे से कनेक्ट है तो इतना समझ में नहीं आता, बट अगर आप कभी भी भोपाल की सिटी को आपने विजिट किया हो तो आपको ये लेक देखने को मिलेगा। कई सारे फोटो इसके रिगार्डिंग मैंने अपनी स्टोरी पर डाल रखे, अगर आप चाहो तो देख सकते हैं। यहां पर एक जो, जो भोपाल जो है, भोपाल की सुंदरता का कारण ही भोजताल लेक है। जब हम भोपाल जाते तो वीआईपी रोड को क्रॉस करके भोज, जो भोज सेतु बना है वहां से जब जाते तो लेक व्यू आता शानदार सा, ठीक है। इसी लेक के अंदर बोला जाता है एक मणि है, एक मणि जिसको एक पारस पत्थर है जिसको अगर आप सोने, किसी भी सोने से लगा दो ना, किसी भी लोहे से काई से लगा दो तो सोना बन जाता है, ठीक है। इसके बारे में कैसे पता चला था? यहां पर भोपाल में जब बेगमों का राज हुआ करता था तो बेगमों ने क्या किया था बेटा, इस तालाब के अंदर कई चालीस हजार हाथी भेजे थे और हर एक के पांव से लोहे की चेन बांधी थी। जब वो हाथी तालाब के अंदर गए थे तो उनमें से एक हाथी की चेन सोने की हो गई थी, ठीक है। तो इस तरह से इसके अंदर पारस पत्थर पाया जाता भोजताल के अंदर। बाकी it is highly polluted lake of India, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ज्यादा पॉल्यूटेड नहीं है, मैंने देखा हुआ मेरे शहर भोपाल का है, ठीक है, ओके। अगला चंद्रताल। चंद्रताल, चंद्रताल क्यों कहते हैं? चंद्रताल लेक को हम चंद्रताल लेक इसलिए बोलते हैं बेटा क्योंकि ये जो लेक है, इस लेक के पास से, इस चंद्रताल लेक के पास चांद की रोशनी गिरती है। हिमाचल प्रदेश में आता है चंद्रताल लेक, हिमाचल प्रदेश में आता है चंद्रताल लेक, हिमाचल प्रदेश में आता है और इसमें बेटा चंद्रमा की रोशनी दिखती है, इसलिए इसको चंद्रताल कहले, कहते हैं। ये लाहुल और स्पीति डिस्ट्रिक्ट में आता है। कि कौन सी? लाहुल और स्पीति डिस्ट्रिक्ट में आता है हिमाचल प्रदेश की, ठीक है, जिसकी समुद्र की सतह से ऊंचाई 4300 मीटर है। समझ रहे हो बेटा, अगर ये सी लेवल है तो पहाड़ों में कहीं यहां बसा हुआ है चंद्रताल लेक, बहुत ऊंची हाइट है, ठीक है। 6 किलोमीटर का लेक है बस, बहुत ज्यादा बड़ा नहीं, बट जब शरद पूर्णिमा होती है और जब चांद की रोशनी इस तालाब के अंदर दिखाई देती है तो वो नजारा देखने को ही एकदम बनता है। तो ये है Chandratal lake, district Lahaul and Spiti and state Himachal Pradesh, ठीक है, ओके।
अगला, अगला आएगा चेम्बरबाक्कम लेक। चेम्बरबाक्कम लेक जो है it is in Chengalpattu district of Tamil Nadu. ये कहां पर है? चेंगलपट्टू डिस्ट्रिक्ट में है तमिलनाडु की। ये 40 किलोमीटर दूर है चेन्नई से, मतलब मद्रास रेसिडेंसी जो है उसके अंदर आता है चेंबर, चेम्बरलम बक्कम डैम। चेम्बरलम बक्कम जो है वो यहां पर आता है। हमारा जो इंडिया है ना, इस इंडिया का ये वाला पार्ट यहां पर एकदम कोस्ट के पास में, बहुत ज्यादा दूर नहीं। इवन जो चेन्नई है, चेन्नई, चेन्नई जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है, वहां पर पानी इसी लेक से जाता है जिसका नाम है चेम्बारा बक्कम लेक। ठीक है, चेम्बारा बक्कम में पानी किससे जाता है? उम, चेम्बारा बक्कम का पानी चेन्नई के अंदर जाता है। याद रखना बेटा, लेक से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए कंबाइंड defence सर्विसेज में, और मैं नहीं चाहता कि आपका एक भी क्वेश्चन खराब जाए, इसलिए इसके ऊपर विशेष ध्यान देना। अगला आता है चिलिका लेक, बड़ा खतरनाक लेक है Chilika lake. Chilika lake is situated on the, Chilika lake is situated in the state of Orissa. ये एक लगून है, लगून भी है, वेटलैंड के अंदर भी आता है। It is a lagoon, lagoon and also come in wetland. It is brackish water coastal lake. Brackish water का मतलब जानते हो आप? ब्रेकिश वाटर का मतलब होता है ना तो एक पानी होता है पोर्टेबल वाटर जिसको हम पीते हैं, एक पानी होता है सी वाटर जो बहुत ज्यादा खारा होता, और इन दोनों के बीच का जो पानी होता है दैट इज ब्रेकिश वाटर। तो ये ब्रेकिश वाटर के अंदर आता है आपका चिलिका लेक। किसके अंदर आता आपका? ब्रेकिश वाटर के अंदर आता है Chilika lake. Getting my point? ठीक है बच्चा, चलिए भैया, तो चिलिका लेक आ, आ गया आपका इसके अंदर। ठीक है, the lake was formed due to the silting action of Mahanadi river. Dandakaranya से जो महानदी अपने साथ साथ सिल्टेशन लेकर के आती है, उसी सिल्टेशन से ये लेक बनता है। ठीक है बेटा, ये याद रखना। इस लेक का एरिया की अगर आप बात करोगे तो इसका एरिया है 1175 किलोमीटर। ठीक है, इसका एरिया क्या होता है? 1175 किलोमीटर मानसून सीजन में। अब ये तो एक सीजनल लेक है। क्यों है सीजनल लेक? क्योंकि ये पेनिनसुलर इंडिया के अंदर आता है। पेनिनसुलर इंडिया के अंदर आने वाले सारे लेक्स जो होते हैं ऑलमोस्ट सीजनल होते हैं। जब मानसून का टाइम आता ना, तब इनके अंदर पानी बढ़ता रहता है, और जब मानसून के अलावा दूसरा टाइम आता है, यानी, अ, जो हमारा गर्मी का टाइम होता है, तब ये लेक छोटे होने लग जाते हैं। ये जो लेक है बेटा चिलिका लेक, इस चिलिका लेक में कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं। लिखो, माइग्रेटरी बर्ड्स यहां से आत-, यहां पर आते हैं। कौन से सीजन में? ठंड के सीजन में यहां पर कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं। और इसी के अंदर सोल्ट वाटर क्रोकोडाइल मिलते हैं, खारे पानी के बड़े बड़े 25-25 फुट के मगरमच्छ इसके अंदर म-, मिलते हैं। इवन इसके अंदर बने हुए कई सारे आइलैंड्स का नाम मगरमुख आइलैंड है। तो चिलिका लेक बहुत इंपॉर्टेंट है जो महानदी के मुहाने के पास बना हुआ है। क्यों? क्योंकि महानदी सिल्टेशन लेकर के आती है।
अगला आ जाएगा आपका डल झील। डल झील कहां पर है? डल झील है आपका श्रीनगर के अंदर, ठीक है। तो Dal is famous lake in Srinagar, Kashmir के अंदर फेमस है श्रीनगर के अंदर डल झील, ठीक है, जिसका एरिया है लगभग 18 स्क्वायर किलोमीटर का। It is divided by causeway into four basin, इसको लगभग चार बेसिन में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से चार बेसिन है? वो चार बेसिन है आपके गागरीबल, लाकुट डल, बोर्डबल और नागिन। इन चार बेसिन्स के अंदर चार अलग अलग चेंबर्स में, जैसे भोपाल का lake upper lake lower lake में डिवाइड किया गया ना, ऐसे इसको भी चार लेक में डिवाइड किया गया। बेटा क्या हुआ था पहले जब आजादी में देश आजाद हुआ था तो उन्नीस सौ सैंतालीस में इस लेक को संभालने के लिए एक मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई थी, lake and water development authority. Short form क्या होता है इसका? L A W D A, L A W D A, ये इसका शॉर्ट फॉर्म होता। बट आपने एक यूट्यूबर का नाम सुना होगा, दीपक कलाल। तो दीपक कलाल ने क्या किया, दीपक कलाल नाम के सर गए इस तालाब के ऊपर और उन्होंने एक वीडियो बना दिया कि इस तालाब को कौन बजाता, L A W D A, L A W D A, ये अथॉरिटी इसको बचाती है। मतलब इसका फुल फॉर्म क्या होता है, lake and water development authority, पर उन्होंने इसको एक अब्यूसिंग वर्ड बना दिया एल ए डब्ल्यू डी ए। तो उसी टाइम पे, उसी टाइम पे lake and water development authority जो था इसको चेंज किया गया इसी टाइम पे, मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस में जब कश्मीर आजाद हुआ था, जब भारत आजाद हुआ था, कश्मीर भारत का हिस्सा बना था, तब इसे यह नाम दिया गया था। उन एक यूट्यूबर के कारण, उन एक यूट्यूबर के कारण अगले ही दिन कश्मीर की गवर्नमेंट ने जब वो देखा तो उसका नाम चेंज करके एफिडेविट के अंदर अब उसका नाम रखा lake and management authority of India, ठीक है। तो उसका नाम बदल दिया गया है, ठीक है। चारों नाम बता दिए मैंने जिन, जिनसे मिल, मिलके बना, गबरीबाल, लाकूड डल, बोर्ड डल और नागिन, इन चारों से मिलके बना है। It is well known for approximately 500 house house boat. मतलब इसके अंदर आपने वो गाना सुना बेटा, ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये गाना अगर आप देखोगे तो इसमें जो एक्टर और एक्ट्रेस है वो नाव के अंदर बैठकर ऐसे ऐसे गाने गाते हैं ना, वो डल झील की शूटिंग है। मतलब यहां पर 500 से ज्यादा हाउस बोटिंग है बेटा। नदी जो बोट के ऊपर ही जिन लोगों के घर होते हैं, रात भी उन्हीं के ऊपर बीतती है, दिन भी उन्हीं के ऊपर कटता है, तो हाउस बोटिंग यहां पर बहुत फेमस है। Apart from house boat, the lakes are provide a good opportunity for the rowerist and canoeing and water surfing and kayaking. आपने देखा होगा पानी के अंदर कायाकिंग करते ना, वो छोटी छोटी नाव में तेज तेज नाव चलाते, धीमे धीमे चलाते, रिवर राफ्टिंग, ये इस लेक के अंदर की जाती है। साथ ही साथ it is famous for the production of chestnut.
चेस्टनट के प्रोडक्शन, चेस्टनट मतलब सिंगाड़े, उसके प्रोडक्शन के लिए भी जाना जाता है, ठीक है। अब due, uh, being highly polluted lake is shrinking at a faster pace. तेजी के साथ ये लेक श्रिंक होता जा रहा है। जब तेजी से पोल्यूशन बढ़ रहा है तो इसके चारों ओर यूट्रीफाइड वाटर जा रहा है और ये सिंक होता जा रहा है। The lake have some interesting flora like lotus flower and water lily and water chestnut. मैंने बोला था ना आपको, इसके ऊपर जल कमल भी होते हैं, लिलीज भी होते हैं और सिंगाड़े, इसकी खेती की जाती है इस डल झील के ऊपर। बच्चा डल झील समझ में आ गया आप सभी को, क्लियर है? इसे कंप्लीट करने के बाद अगला जो लेक आएगा that is Dhebar lake. तो जो ढेबार लेक है जिसे जयसमंद लेक भी कहा जाता है, समंद आ गया तो हमें इतना समझ में आ गया कि राजस्थान के अंदर है। तो धेबार लेक, जयसमंद लेक राजस्थान के अंदर स्थित है बेटा। It is situated in the state of Rajasthan about 45 kilometre east of Udaipur. ये उदयपुर हो गया, इस उदयपुर से 45 किलोमीटर ईस्ट में बना हुआ है धेबार लेक, ठीक है। It is the largest artificial lake of India. It is one of the, पूरा सबसे बड़ा नहीं है बेटा, it is one of the largest artificial lake. क्यों? क्योंकि इंडिया के अंदर कई सारे आर्टिफिशियल लेक और है, ठीक है। It stretches over an area of 87 square kilometre, ठीक है। जयसमंद लेक का एरिया कितना है, धेबार का कितना, 87 square kilometre. It was built in seventeenth century, इसको सत्रहवीं सेंचुरी के अंदर बनाया गया था। When when Rana Jai Singh of Udaipur built a marble dam across the Gomti river. जब जो, जो राजा जय, जयमल थे, कहां के, उदयपुर के, उन्होंने राजा जयसिंह ने उदयपुर के जो गोमती रिवर है उसके किनारे पर, जो गोमती रिवर है वहां पर मार्बल का डैम बनाया था, ठीक है। और ये जो लेक है ये तीन आइलैंड से मिलके बना हुआ है, ठीक है, जिसके अंदर जयसमंद रिजोर्ट भी बना हुआ है ऑन द लॉन्गेस्ट आइलैंड। इसके अंदर ये जो लेक है कुछ इस टाइप से बना हुआ है जिसने 87 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया कवर करके रखा हुआ है। इसमें तीन आइलैंड है जिसमें एक आइलैंड के ऊपर जयसमंद रिजोर्ट भी बना हुआ है। याद रखना जयसमंद रिजोर्ट राजस्थान के अंदर आता है, ठीक है। अगला हिमायत सागर, हिमायत सागर, ठीक है, या ये जो हिमायत सागर है हमें नाम से समझ आ, आ रहा है कि ये किसी निजाम का नाम है, ठीक है। तो ये कहां बना हुआ है? तो हिमायत सागर लेक आपका बना हुआ है। It is located 20 kilometre from Hyderabad.
जो हैदराबाद शहर है आंध्र प्रदेश के अंदर, वहां से 20 किलोमीटर दूर बना हुआ है, ठीक है। और ये सेवन जो निजाम थे, निजाम के सातवें सब जो सन थे उनके नाम पर दिया गया था हिमायत अली खान, तो इसलिए इसको हिमायत सागर नाम दिया गया था। It is an artificial lake constructed across the Musi river in 1927। उन्नीस सौ संतानवे में मूसी नदी, which is the tributary of Krishna, उसके किनारे पर निजाम के सातवें बेटे के नाम पर, सातवें बेटे नहीं, सेवेंथ जो निजाम थे उनके बेटे के नाम पर, सॉरी बेटा, जो सेवेंथ निजाम थे उनके सबसे छोटे बेटे के नाम पर इस लेक का नाम रखा गया था हिमायत अली खान, ठीक है, जो कि किस मूसी रिवर के आसपास बना हुआ है, ठीक है, ओके। अगला आ गया हुसैन सागर। अगेन हुसैन सागर नाम से हमें समझ में आ गया किसका नाम है, निजाम के नाम है, तो ये कहां पर है, हैदराबाद के अंदर है। तो Hussain Sagar is in the city of Hyderabad. ये पॉइंट हमें याद रखना है कि हैदराबाद शहर के अंदर कौन सा लेक है वो ये भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो it was built on the tributary of Musi river. अब ये मूसी की भी ट्रिब्यूटरी के ऊपर बना है, ठीक है, मूसी की भी ट्रिब्यूटरी के ऊपर बना हुआ है। कौन सा, हुसैन शाह, ठीक है। किसने बनाया था इसको, हुसैन शाह वाली ने पंद्रह सौ बासठ में बनाया था। Its water is supply to the city of Hyderabad. Important points है बेटा, जैसे मैंने आपको चेनाबदार पोर्ट का बताया, लेक का बताया था ना, जो चेन्नई को वाटर सप्लाई करता, ठीक उसी प्रकार ये जो हुसैन सागर डैम है ना, हुसैन सागर लेक, ये वाटर सप्लाई करता है हैदराबाद शहर को, जो मूसी की एक ट्रिब्यूटरी के ऊपर बना हुआ है, जिसे हुसैन शाह वाली ने पंद्रह सौ बासठ में बनवाया था। बात समझ में आ गई बेटा, दोनों हुसैन सागर लेक क्लियर हो गया। ओके ओके, हुसैन सागर के बाद next one is Kaliveli lake. Kaliveli lake कहां पर है, तमिलनाडु के अंदर है। तमिलनाडु मतलब ये हमारा इंडिया का कोस्टल एरिया है। इस कोस्टल एरिया में, इस तटीय एरिया में, यहां पर तमिलनाडु के पास कालीवेली लेक बना हुआ है। तमिलनाडु मतलब एक कोस्टल एरिया, ठीक है, जो 10 किलोमीटर नॉर्थ है पौंडीचेरी से। यहां पर है पौंडीचेरी और इस पौंडीचेरी से 10 किलोमीटर नॉर्थ में कालीवेली लेक हमारा बना हुआ है। And it is one of the largest wetland. Wetland क्या होता है, एक ऐसी जगह जो लगभग 6 मीटर डेप्थ तक पानी से भीगी हुई हो। वेटलैंड मतलब गीली आर्द्र भूमि, वो आर्द्र भूमि जहां पर हाई अमाउंट में फ्लोरा, लार्ज अमाउंट में फ्योना मिलते हैं, मतलब जंगली जानवर और पेड़ पौधे अच्छी मात्रा में मिलते हैं। परंतु इंक्रोचमेंट ऑफ एग्रीकल्चर मतलब खेती करने के कारण लोगों ने इसको इंक्रोच कर दिया है और ये धीरे धीरे श्रिंक होती जा रही। मतलब पहले जब काली वैली इतनी बड़ी थी, अब काली वैली इतनी बड़ी रह गई, धीरे धीरे इंक्रोच्ड होता जा रहा, उसके ऊपर अतिक्रमण होता जा रहा, किसकी तरफ से, एग्रीकल्चर फील्ड की तरफ से। अगला आता है आपका खाज्जर लेक। खाज्जर लेक चंबा जिले के अंदर आता है। खाज्जर लेक जो है चंबा जिले के अंदर आता है, हिमाचल प्रदेश में। याद रखना हिमाचल प्रदेश में ये वाला कंबाइंड defence सर्विसेज ने क्वेश्चन पूछा था कि जो खज्जर लेक है चंबा जिले के अंदर आता है, हिमाचल प्रदेश के अंदर, जो कि 24 किलोमीटर दूर है डलहौजी स्टेशन से। आप लोग कभी हिमाचल प्रदेश गए हो, कभी विजिट करने गए हो टूरिस्ट प्लेस के ऊपर, तो डलहौजी, मसूरी, लैंसडाउन ऐसी जगह जो है ना, उसमें से डलहौजी नाम की स्टेशन से 24 किलोमीटर दूर पर बना हुआ है आपका खाज्जर लेक, ठीक है, जिसके किनारे पर हर तरफ से देवदार के वृक्ष लगे हैं। देवदार के जो पेड़ होते हैं ना, पहाड़ी इलाकों में लगते हैं, नुकीली पत्ती वाले वन होते हैं और इनकी जड़ें काफी अंदर तक होती जमीन के अंदर। जब विंटर का सीजन आता, मतलब ठंड का टाइम आता है, तो ये खज्जर लेक पूरा का पूरा बर्फ से जम जाता है, जैसा कि आपको सेकंड फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगला आता है खेचोपालरी लेक। अब ये जो है खेचोपालरी लेक, ये कहां पर है? ये पश्चिमी सिक्किम के अंदर है। सिक्किम जिसकी राजधानी गंगटोक है, इस सिक्किम के पश्चिमी इलाके में, वेस्टर्न पार्ट में बना हुआ है आपका ये खेचियोपालरी लेक। ये एक होली लेक है, मतलब पवित्र लेक है दो धर्म के हिसाब से। जो बुद्धिस्ट लोग हैं और जो हिंदू लोग हैं, दोनों ही लोग यहां पर प्रार्थना और पूजा करने इस खेचोपारी लेक के पास आते हैं, जो लेक हर तरफ से बबूल के पेड़ों से घिरा हुआ है। कौन से पेड़ों से? बबूल के पेड़ों से ये लेक घिरा हुआ है, जिसका आकार एक आम की तरह है। जो मैंगो होता है उस मैंगो की तरह इसका आकार दिखाई देता है खेचोपालरी लेक का। याद रखना बेटा इसको। इसके बाद अगला आता Kolleru lake, one of the important lake, याद रखना कोलेरू लेक। कोलेरू लेक कहां पर आता है? यह है हमारा इंडिया, यहां पर है कोलेरू लेक। इसके उत्तर में है गोदावरी का डेल्टा और दक्षिण में है कृष्णा का डेल्टा। गोदावरी निकलती त्रयंबकेश्वर, एक ज्योतिर्लिंग है त्रयंबकेश्वर, नासिक से, महाराष्ट्र से गोदावरी निकलती है। महाबलेश्वर सातारा डिस्ट्रिक्ट से निकलती कृष्णा, और दोनों का जो डेल्टा है जहां वो समंदर में मिलती, उनके बीच में कोलेरू लेक बना हुआ है। तो कोलेरू लेक की लोकेशन ये हो जाएगी, ठीक है। फ्लड बैलेंसिंग रिजर्वायर का काम करता है। फ्लड बैलेंसिंग रिजर्वायर का मतलब क्या होता है? देखो, डैम के बनाने के अलग अलग तरीके होते हैं। डैम आप बनाओगे सूखा बचाने के लिए भी, डैम आप बनाओगे आपकी बाढ़ बचाने के लिए भी। सर ये तो कंफ्यूज हो गए, सूखा भी बचाएंगे बाढ़ भी बचाएंगे डैम से कैसे? जैसे ये है नदी, इसके ऊपर मैंने ये बना दिया एक डैम। अब ये डैम क्या कर रहा है, इसके पीछे की तरफ पानी को रोक रहा है। अब यहां पर जब ये पानी को रोकेगा, ठीक है, तो इस एरिया का सूखा बच जाएगा।
मतलब पानी इकट्ठा हो गया, और इसके आगे का जो एरिया है यहां का बाढ़ बच जाएगा। तो सूखा और फ्लड रिजर्वायर का काम करते अलग-अलग लेक। तो यहां पर जो लेक है कोलेरू लेक, वो इन दोनों का काम करता है, ठीक है। The lake was important habitat for an estimate 20 billion resident of migratory birds. Migratory birds मतलब कई सारे पक्षी जो उड़ उड़ कर हमारे देश में आते हैं ना, तो लगभग लगभग 20 मिलियन, 20 मिलियन मतलब 2 करोड़, एक बिलियन, 10 मिलियन मतलब 1 करोड़, तो 20 मिलियन मतलब 2 करोड़ अलग-अलग पक्षी माइग्रेटरी बर्ड्स यहां पर आते हैं, जिसमें ग्रे और स्पॉटेड बिल्ड पेलिकन्स भी होते हैं। कौन से? ग्रे और स्पॉटेड बिल्ड पेलिकन्स, एक तरह का पक्षी होता है, ये माइग्रेटरी बर्ड्स यहां पर आते हैं। This lake is rich in flora and fauna. ये वाला जो लेक होता है बेटा, ये वाला लेक फ्लोरा और फ्योना में बहुत रिच होता है, मतलब यहां पर जानवर भी बहुत है, यहां पर जानवरों के साथ साथ दूसरी चीज, एक तो जानवर बहुत हो गए और दूसरी यहां पर घास भी बहुत है जिसके अंदर जानवर छुप सकते हैं, ठीक है। साइबेरिया और पूर्वी यूरोप, यहां से इन ठंडे इलाकों से कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं उनकी विंटर सेलिब्रेट कर, विंटर स्पेंड करने के लिए। मतलब हमारे देश की विंटर बहुत ज्यादा ठंडी नहीं होती, उतनी ठंडी नहीं होती जितनी ठंडी साइबेरिया की होती है, यूरोप की होती है। तो यहां से पक्षी उड़ उड़ कर आते हैं अक्टूबर से लेकर के तो मार्च तक। मार्च जब वसंत का महीना आता है, जब सूरज इक्वेटर को क्रॉस करके ऊपर की तरफ आता है, तब ये बर्ड्स हमारे इंडिया से रिटर्न जाने लग जाते हैं, ठीक है। Lakes was notified as a the lake was notified as a wildlife sanctuary 1999 में। याद रखें बेटा इस जगह को, इस पॉइंट को, 1999 में इस लेक को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया गया था under the wild life protection act of India. Wild life protection act India के अंदर आया था 1972 में। तो 1972 में आए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत 1999 में इसे एक अभ्यारण्य बना दिया गया था, जहां पर कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और जिसकी अलग-अलग वैल्यूज है, ठीक है। इसके बाद 2002 में इसको रैमसर के अंडर ले लिया गया। रैमसर के अंडर किसको लेते बेटा? रैमसर के अंदर उन तालाबों को, उन जमीन को, उन जगह को लेकर लेते हैं जो वेटलैंड तो है, मतलब बायो, बायोलॉजिकली जिनका इंपॉर्टेंस तो है, बट किसी ना किसी कारणवश उनका इंपॉर्टेंस कम हो रहा है। किसी ना किसी कारणवश अगर उनका इंपॉर्टेंस कम हो रहा है तो उसको रैमसर साइट के अंदर लिया जाता है। तो 2002 में कोलेरू लेक को भी रैमसर साइट के अंदर लिया गया था। Increasing population has reduced the biodiversity in the lake. ये जो बढ़ता हुआ प्रदूषण है, जो रेगुलर किसी ना किसी तरह से यहां पर इंक्रीज होता रहे, इस कारण से यहां की बायोडाइवर्सिटी कम हो रही है, इसीलिए इसको बचाने के लिए रैमसर ने अपने अंडर लिया था। कमेंट करके बताना बेटा, इंडिया के अंदर कितनी रैमसर साइट्स है, total number of Ramsar sites which are present in our country, कितनी रैमसर साइट हमारे देश के अंदर है, ये आपको कमेंट करके बताना है। अगला Next is main lake of India के अंदर लोकटक लेक बहुत इंपॉर्टेंट है। कहां पर है बेटा? मणिपुर। मणिपुर के अंदर आता है Loktak lake. It is the largest fresh water lake in north east. Bharat का जो उत्तर पूर्वी हिस्सा है उसका सबसे बड़ा, सबसे बड़ा लेक है ये फ्रेश वाटर का। फ्लोटिंग आइलैंड्स लेक, इसके ऊपर क्या होते हैं, ये आपको दिखाई दे रहे हैं बेटा, ये छोटे छोटे ये द्वीप, ये जो छोटे छोटे द्वीप है ना, ये यहाँ के फ्लोरा के, मतलब यहां पर उगने वाले पेड़ पौधे के, और वो पेड़ पौधे इसके ऊपर फ्लोट करते हैं। So therefore it is termed as floating lake. विश्व का एकमात्र ऐसा नेशनल, ये नेशनल पार्क भी, इसके ऊपर कौन सा नेशनल पार्क है मैं लिख देता हूं, इसको भी नोट करो, केबुल लैमजाओ। केबुल लैमजाओ नाम का नेशनल पार्क इसके ऊपर बना हुआ है। किसके ऊपर? इस लेक के ऊपर। तो केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क किनके ऊपर बना है? इस लेक के ऊपर ही बना है क्या बस? नहीं, इस लेक के ऊपर जितनी भी ये घास है, इस घास को केबुल लैमजाओ के अंदर रखा गया है। और ये जितने भी फ्लोटिंग आइलैंड्स है इस लेक के ऊपर, जो फ्लोट करते एक जगह से दूसरी जगह, इनको फुमडीज कहा जाता है। आईएएस की एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि उन्हें क्या कहा जाता है, तो इन्हें फुमडीज कहा जाता है। 1990 में ही, ठीक है, 1990 में ही इसको रैमसर कन्वेंशन के अंदर रख लिया गया था। तो बेटा एक बात याद रखना, जितने भी लेक्स मैं आपको पढ़ा रहा हूं, इन लेक्स के कई सारे इंपॉर्टेंस है। पहला इंपॉर्टेंस क्या है? पहला इंपॉर्टेंस इन लेक्स का यह है कि ये लेक्स किसके अंदर आते हैं? रैमसर साइट के अंदर आते हैं। और दूसरा यह है कि इन लेक्स के ऊपर सेपरेट क्वेश्चन cds ने पूछे, इन लेक्स के ऊपर सेपरेट क्वेश्चन cds ने पूछे। अब सेपरेट क्वेश्चन भी पूछे, रैमसर साइट के अंदर भी आते, इसलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते। It serves as a source of hydro power generation, irrigation and drinking. इस लेक के मल्टीपर्पज यूज है। पहला use hydro power generation, hydro power को जनरेट करने के लिए होता है। दूसरा इरिगेशन, मतलब इरिगेशन में भी काम आता है उसके आसपास, और ड्रिंकिंग वाटर। क्यों? क्योंकि it is the fresh water, it is the fresh water lake. The lake is also a source of livelihood for the rural fishermen who lives in the area surrounding on the Phumdis. ये जो फुमडीज है, इनके बगल में, इनके बाजू में जो एरिया बने हैं, उन एरिया के ऊपर कई सारे मछुआरे लोग अपना जीवन व्यापन करते हैं। इन मछुआरे लोगों के जीवन को व्यापित करने के लिए ये लेक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन सा lake? Loktak lake, which is actually a heterogeneous mass of vegetation. Homogeneous का मतलब क्या होता है? एक तरह का वेजिटेशन जहां पाया जाए, और हेट्रोजीनियस मतलब अलग-अलग प्रकार की घास, अलग-अलग प्रकार की श्रब्स, अलग-अलग प्रकार के पेड़ इसके ऊपर पाए जाते हैं इस फुमडीज के ऊपर। और सोइल जो होती है यहाँ की वो सोइल ऑर्गेनिक मैटर से रिच होती, मतलब ह्यूमस, नमी उसके अंदर एम्पल अमाउंट में प्रेजेंट होती है। So this is all about the important Loktak lake. कौन सा पॉइंट सबसे ज्यादा जरूरी है? 1990 में रैमसर के अंडर आया था। इसके ऊपर जो नेशनल पार्क है उसको कैबल लाम, केबुल लामजाओ कहते हैं, और इसके ऊपर के जो आइलैंड्स है उनको फुमडीज कहते हैं। क्या कहते हैं हम? फुमडीज कहते हैं। ठीक है, यहां पर हेट्रोजीनियस वेजिटेशन पाया जाता है। अगला Nako lake. Nako lake is situated, Nako lake is situated in the district of Kinnaur, in the district of Kinnaur, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के किन्नौर जिले के अंदर आता है आपका Nako lake. It is the high altitude lake. जो लेक होते हैं ना बहुत ऊंचाई पर बने होते, so it is the high altitude lake. Lake is surrounded by willows and poplar. याद रखना बेटा, विलो, पॉपुलर, बर्च, पाइन, पर ये सारे पेड़ सिर्फ और सिर्फ हाई ऑल्टीट्यूड्स के ऊपर ही लगते हैं। So it is high altitude lake which is surrounded by poplar and willows. ठीक है, there are 4 Buddhist temple. अब क्योंकि ये हिमाचल प्रदेश में जहां पर कई सारी बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री बनी हुई है, तो it is surrounded by 4 Buddhist temple. अलग-अलग प्रकार के 4 बुद्धिस्ट टेम्पल से सराउंडेड है। It is considered as a sacred lake, पवित्र तालाब माना जाता है नाको लेक। कहां पर? हिमाचल प्रदेश के अंदर। ठीक है, याद रहेगा हिमाचल प्रदेश के अंदर नाको लेक। अगला आता बेटा ओस्मान लेक। ओस्मान लेक बहुत इंपॉर्टेंट है। कहां पर है? पहली बात तो इसको आर्टिफिशियली बना गया, बनाया गया है। ठीक है, कहां, कब बनाया गया? आर्टिफिशियली 1920 में, मतलब आजादी के पहले, जब हैदराबाद के ऊपर निजाम का शासन हुआ करता था, तो निजाम लोगों ने इस लेक को बनाया था हैदराबाद के अंदर 1920 में। जो लास्ट निजाम थे ओस्मान अली खान, तो ओस्मान अली खान ने उनके खुद के नाम पर एक लेक बनाया था, ओस्मान सागर लेक। ये ओस्मान सागर लेक पानी प्रोवाइड करता हैदराबाद को। ठीक है, जैसे हमने पहले भी एक लेक पढ़ा था जो हैदराबाद को पानी देता है, ठीक उसी प्रकार ये भी ओस्मान सागर लेक हैदराबाद को वाटर प्रोवाइड करता है। A guest house called Sagar Mahal, इसके ऊपर एक गेस्ट हाउस बना हुआ है जिस गेस्ट हाउस का नाम है सागर महल। और इस सागर महल के अंदर क्या करते, निजाम के यहां पर जो भी गेस्ट आते थे, अगर वो गेस्ट ब्रिटिशर्स हो, अगर वो गेस्ट इंडिया से ना, इंडिया के ही किसी दूसरी सल्तनत से हो, वो सब जब निजाम के यहां आते थे या फिर निजाम के कुछ लोग, वो इस लेक के अंदर जो बना हुआ महल है वहां पर उनको रुकाया जाता था कुछ अच्छी फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है, तो इसको सागर महल भी कहा जाता है।
और ये जो सागर महल जो हमें दिखाई दे रहा है ये एक हेरिटेज बिल्डिंग के अंदर भी आता है, जहां पर निजाम और निजाम के बाद कुछ जो लोग थे वो समर में मतलब गर्मी में कुछ वक्त क्वालिटी टाइम स्पेंड करते थे इस जगह पर। ठीक है, गर्मी के दिनों में सागर से, इस ओस्मान सागर से टच होती ठंडी हवाएं आती थी तो इतनी गर्मी का एहसास नहीं होता, वरना साउथ इंडिया की तरफ जाएंगे तो गर्मी बढ़ती जाएगी, specially in the central South India. Okay, next Tsangpo lake, sorry Pangong lake. Pangong lake को पेंगोंग सो भी कहा जाता है, यहां पर टी जो है वो साइलेंट है। तो Pangong lake, Pangong Tso, it is situated in Ladakh. जब जो बाइकर्स लद्दाख जाते हैं, अगर आप लोगों ने थ्री इडियट मूवी का सीन देखा होगा जहां पर वो वो वो, वो हीरोइन है, वो, वो क्या नाम है उनका, वो स्कूटी से आती है अपने साथ लाल कलर की स्कूटी लेकर के, वो इसी लेक के किनारे का एरिया है। इसी लेक के पास आज भी एक लाल कलर की स्कूटी रखी है जिसके ऊपर बैठ करके कई सारे लोग फोटोग्राफ्स लेते हैं, फोटो क्लिक करवाते हैं। तो it is the Pangong lake. This lake lies at a distance of five hours from the city of Leh. जो लेह है, लेह से पांच घंटे का रास्ता यहां पर जाने का। और ये जो लेक है ये दुनिया के तीसरा हाईएस्ट पास चांगला पास के पास बना हुआ है। ठीक है, और यहां जाना इतना आसान नहीं होता बेटा, इसके लिए स्पेशल परमिशन की रिक्वायरमेंट होती है। परमिशन अलाउ होने के बाद ही आप यहां जा सकते हो। और ये जो पेंगोंग लेक है इसके अंदर ना तो बोटिंग अलाउड है आपको, इस पेंगोंग लेक के ऊपर सिक्योरिटी पर्पस के लिए कई सारे गार्ड्स अवेलेबल होते हैं जो आप लोगों को यहां पर बता, बचाते हैं, जो आप लोगों की सिक्योरिटी के लिए। Hotel, camp site, house with primitive guest room in the village. यहां पर जो पेंगोंग विलेज है उस विलेज के पास, पेंगोंग विलेज के पास कई सारे लोग जो गेस्ट होते हैं उनको अपने घर में रोकते हैं, मतलब जिसको बोलते हैं प्रिमिटिव गेस्ट हाउस, मतलब लोग अपने घर में ही गेस्ट हाउस बना देते हैं और आप उनको हल्का फुल्का चार्ज दो, दो सौ, पांच सौ, हजार रुपए, और आप उनके यहां पर रुक सकते हैं जब, जब आप इस एरिया के अंदर बाइकिंग और इस तरह के फैसिलिटी को यूज करने के लिए जाए। कौन सा? पेंगोंग सो। अगला आता आपका Pulicat lake. Pulicat, it is the second largest brackish water lake of Coromandel coast. बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखा जाए, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। It is the second largest brackish water lake on the Coromandel coast. India की जो वेस्ट कोस्ट है बेटा ये वाली, this is the Coromandel coast. इसी कोरोमंडल कोस्ट के ऊपर बना हुआ है आपका second largest brackish water lake जिसका नाम है Pulicat lake. It is bordered by Andhra Pradesh and Tamil Nadu. Andhra Pradesh और तमिलनाडु इन दोनों ने इसको बॉर्डर्ड करके रखा हुआ है। मतलब एक तरफ तो आंध्र प्रदेश की बॉर्डर है और दूसरी तरफ है आपकी तमिलनाडु की border. The barrier of island, या इसके सामने कई सारे आइलैंड्स है जो श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा के जो आइलैंड्स है वो इस लेक को सेपरेट करते बंगाल की खाड़ी के साथ। मतलब यहां पर लेक बना और ये लेक बंगाल की खाड़ी से सेपरेट होता श्री हरिकोटा आइलैंड से। ये जो आइलैंड्स आपको ये सैंडबार्स दिखाई दे रहे हैं, इन सैंडबार्स को श्री हरिकोटा आइलैंड्स बोलते हैं और इन आइलैंड की मदद से ये सेपरेट है बंगाल की खाड़ी से, ठीक है। The lake is 60 kilometre long and varies 0.5 to 18 kilometre width. मतलब लंबाई में देखा जाए तो ये लेक 60 किलोमीटर लंबा है और आधे किलोमीटर से लेकर तो 18 किलोमीटर तक चौड़ाई में जाता है, ठीक है, ओके। विड्थ किसकी बात करें तो habitat of numbers of local migratory birds, कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स, कई सारे लोकल बर्ड्स इस जगह पर जाते हैं, जैसे पेलिकन्स। पेलिकन्स एक माइग्रेटरी बर्ड है जो यहां पर विजिट करता है, ठीक है। ग्रे, ग्रे स्टॉक पेलिकन्स भी जाते हैं यहां पर। इसके अलावा किंगफिशर, किंगफिशर जो होता है, kingfisher is not a migratory bird. Kingfisher हमारे इंडिया में ही पाया जाता है, जैसे कि नीलकंठ, आपने देखा होगा, किस किसने देखा नीलकंठ, कमेंट करना, हाँ सर हमने नीलकंठ देखा। किंग फिशर देखा है वो बताना, किंगफिशर पिया है वो मत बताना, है ना। इसके बाद हीरोन्स यहां पर पाए जाते बेटा, हीरोन्स यहां पर पाए जाते हैं, and painted storks, painted stork birds, spoon bills और डक्स, इस तरह के माइग्रेटरी बर्ड्स, डक्स तो यहीं पर पाए जाते हैं, स्पून बिल्स और पेंटेड स्ट्रोक्स यहां पर विजिट करते हैं। याद रखना ये बर्ड्स यहां पर क्या करते हैं बच्चा, ये बर्ड्स यहां पर विजिट करते हैं इस पुलिकट लेक के ऊपर। याद रखना आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बॉर्डर पर बना हुआ है, बे ऑफ बंगाल से सेपरेट होता है with the Sriharikota islands, that is the Pulicat lake. अगला आता पुष्कर लेक। पुष्कर लेक राजस्थान के अंदर है। Pushkar lake is in Rajasthan. So it is situated in the district of Ajmer. कहां पर है बेटा? अजमेर के डिस्ट्रिक्ट के अंदर बना हुआ है। It is an artificial lake. ये एक आर्टिफिशियल लेक है, मतलब ये बना नहीं है, इसे क्रिएट किया गया है मानव उसके द्वारा। The lake was separated in twelfth century. The lake, the lake was created in twelfth century when dam was built across the headward of the Luni. Luni नदी का नाम सुना हमने, लूनी नदी, लूनी नदी के ऊपर इसको बनाया गया था, इसको हेडवर्ड को, पुष्कर को, जहां पर आज भी पुष्कर का मेला लगता है कार्तिक पूर्णिमा। कार्तिक का महीना कब आता है? या तो अक्टूबर में आता है या नवंबर में आता है। कार्तिक के अमावस्या को हम क्या सेलिब्रेट करते? दिवाली सेलिब्रेट करते। तो कार्तिक की पूर्णिमा पर, कार्तिक माह की पूर्णिमा के दिन यहां पर मेला लगता है, पुष्कर का मेला बड़ा फेमस है, सूरजकुंड, सूरजकुंड और पुष्कर का मेला वेस्टर्न पार्ट में। अगर आप चाहो तो इसके ऊपर इंटरनेट पर कई सारे वीडियोस आपको अवेलेबल हो जाएंगे जिनको आप चेक कर सकते हैं। तो ये पुष्कर का मेला यहां पर लगता है जो लूनी रिवर की एक ट्रिब्यूटरी, लूनी रिवर के ऊपर बनता है, पुष्कर लेक के ऊपर।
इसके बाद आता Renuka lake. Renuka lake is the Sirmaur district of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh खुद हमारे देश का सिरमौर है, ठीक है। जैसे कश्मीर है, कश्मीर के बगल में हिमाचल प्रदेश, उसी हिमाचल प्रदेश की एक डिस्ट्रिक्ट है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट। उस सिरमौर, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के उ-, अंदर बना हुआ है आपका रेणुका लेक, ठीक है। यहां पर जू है जो कि मेजर अट्रैक्शन होता है यहां पर लोगों का, ठीक है। It is the site of annual fair in the month of November. यहां पर नवंबर के मंथ में जब ठंड पूरी तरह से नहीं आती, बट आपको यहां पर ठंड पूरी तरह से इस वक्त नहीं आती, बट इस रीजन के अंदर, हिमाचल प्रदेश के अंदर आपको ठंड का एहसास हो जाता है। तो उस नवंबर के मंथ में इस जगह के ऊपर सेलिब्रेट किया जाता है एक फेयर, मतलब एक मेला लगाया जाता रेणुका तालाब के ऊपर, ठीक है बेटा। ये जो टॉपिक है, this topic is not only belongs, ये the topic is not only belongs from the lake, but the topic is also belongs to the tourism of India. मतलब हम सिर्फ लेक नहीं पढ़ रहे, हम इंडिया की टूरिज्म geography ही पढ़ रहे हैं। आप लोगों को इतना सब कुछ करने के बाद मेरा, अ, हालत ही सही समझ में आ रहा होगा कि इतना बहुत ज्यादा, हम्म, हेक्टिक हो चुका है, बहुत ज्यादा हेडेक हो चुका है, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला आता आपका रूपकुंड लेक। रूपकुंड, रूपकुंड या फिर रूपकुंड, ये रूपकुंड लेक आपका उत्तराखंड में बना हुआ है। देखो बेटा, cds के अंदर कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं लेक्स के ऊपर, देयरफॉर मैं यहां पर आपको ये सारी चीजें बता रहा हूं, ठीक है। तो रूपकुंड लेक जो है उत्तराखंड के अंदर है। It is lake around which 600 skeletons were found at the edge of lake. ये जो लेक है, इस लेक के अराउंड 600 स्केलेटन्स पाए गए हैं, ठीक है। और इस लेक की ऊंचाई कितनी है? 5030 metre. 5030 metre from the mean sea level, इतनी ऊंचाई पर 1942 में रेडियो कार्बन डेटिंग के थ्रू पता किया गया था कि यहां पर पहले कभी लोग रहते थे जो एपिडेमिक से, ठीक है, एपिडेमिक से जिनकी ह-, मौत हो गई थी। तो यहां पर लगभग 600 अलग-अलग ह्यूमन स्केलेटन्स पाए जाते इस रूपकुंड लेक के अंदर जो उत्तराखंड में आता है। याद रखना बेटा, रूपकुंड इन उत्तराखंड। अगला आता Sambhar lake, very important. It is situated in 70 kilometre to the west of Jaipur. याद रख लो, पहला तो राजस्थान के अंदर है, दूसरा लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक है इंडिया का, largest inland, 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 Largest inland salt water lake है इंडिया का, ठीक है। सांभर जिले, सांभर लेक है जो कि जयपुर से वेस्ट में आता है, जयपुर से भी, जयपुर तक भी सूखा पड़ने लग जाता, उसके भी 70 किलोमीटर वेस्ट में ये लेक आता है। On the eastern end lake is divided by 5 kilometre long dam. इसको क्या किया बेटा समझना, ये जो तालाब है ना, ये इतना बड़ा तालाब है, इसके ईस्टर्न भाग में इसको 5 किलोमीटर लंबे डैम से सेपरेट कर दिया गया। यहां का पानी इवापोरेट होता रहता है और इसका नमक जो इस्तेमाल किया जाता है, इवन इसका नमक आज से नहीं, एंशियंट टाइम से हम इसका नमक इस्तेमाल कर रहे हैं, since the thousands of year. Even Mughals जो थे उनके दरबार में जो नमक जाता था वो इस एरिया से जाता था। The water depth varied from few centimetre to the 3 metre, मतलब यहां पर कुछ सेंटीमीटर, याद रखना फ्यू सेंटीमीटर क्यों बोला मैंने, क्योंकि एक थाली से इवापोरेशन ज्यादा होता है एक ग्लास के कंपेयर में। तो कम से कम 3 सेंटीमीटर से लेकर के तो, मतलब कुछ सेंटीमीटर से लेकर के तो 3 मीटर की डेप्थ तक यहां पर पानी रहता है और ये पानी इवापोरेट होता रहता है और इवापोरेट होने के बाद यहां पर नमक बनता है और उसी नमक को एक्सपोर्ट किया जाता है। और ये लेक भी बेटा एक रैमसर साइट के अंदर वेटलैंड्स में आता है, इस पॉइंट को याद रख लेना। एक और रैमसर साइट है, यहां पर कई हजार थाउजेंड्स ऑफ बर्ड्स आते हैं, थाउजेंड्स ऑफ बर्ड्स आते हैं इस एरिया के अंदर। मतलब राजस्थान के अंदर एक जगह है जिसका नाम है मीनार, मीनार, जिसको बर्ड विलेज ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। इवन यहां के जो लोग हैं ना, अपने खेतों के ऊपर, अपने घरों के ऊपर दोनों जगह अनाज फेंकते हैं ताकि जो बर्ड्स आते हैं ना, माइग्रेटरी बर्ड्स, वो इन अनाजों को खा ले। तो ये बर्ड विलेज है इंडिया का जिसका नाम है मीनार विलेज। यहां पर मीनारिया ब्राह्मण्स रहते हैं, ठीक है, मीनारिया ब्राह्मण्स इस जगह के ऊपर रहते हैं, तो इसको बर्ड विलेज बोलते हैं इंडिया का। ये भी राजस्थान के अंदर आता है, ठीक है। इसके बाद आता सस्टम कोटा। सस्टम कोटा कहां पर है? केरल के अंदर है। Sasthamkotta lake is situated in the state of Kerala. Kerala के अंदर सस्टम कोटा लेक बना हुआ है। It is located near the Sasthamkotta in Kollam district. Kollam जिले के अंदर सस्टम कोटा के पास 30 किलोमीटर कोल्लम से दूर ये तालाब बना हुआ है। It is the great attraction to the tourist. आप लोगों ने अगर वो मूवी देखी हो जिसके अंदर टाइगर श्रॉफ का बच्चा है, मतलब उनके बेटे हैं, उनका नाम जेक, सॉरी जैकी श्रॉफ के बेटे हैं टाइगर श्रॉफ, और वो शक्ति कपूर की बेटी है श्रद्धा कपूर, वो उस मूवी के अंदर छम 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 करके एक गाने पे डांस करते हैं, वो इसी रीजन के अंदर होता है, ठीक है, इसी सस्टम कोटा के अंदर है।
इसके बाद आता सस्ता और सात टाल। सस्ता और सात टाल कहां पर आता? जो it is the it is calm quiet group of seven lake, सात तालाबों का ग्रुप है बेटा, ठीक है, सात तालाबों का ग्रुप है जो कि भीमताल टाउन के पास आता है, कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड, उत्तराखंड के कुमाऊं जिले के अंदर, कुमाऊं डिवीजन के अंदर ये आता है। और इस ये 1370 मीटर ऊंचाई पर बना हुआ है, कहां पर? अर्थ सी लेवल के ऊपर से, सी लेवल से 1370 मीटर की ऊंचाई पर सस्ता और सातताल नाम की जगह भीमताल के पास उत्तराखंड एंशिएंट उत्तरांचल के अंदर है। यहां पर थाउजेंड्स ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स बच्चा इस जगह को विजिट करते हैं। Suraj Tal, Suraj Tal located in the Baralacha pass, Suraj Tal जो है बारालाचा पास के अंदर लोकेटेड है, जिसकी हाइट है 4980 kilometre from the mean sea level. कहां पर? हिमाचल प्रदेश के अंदर। सूरज ताल बारालाचा पास हिमाचल प्रदेश के अंदर स्थित है। यहां it is the source of Bhaga river. Chandra और भागा रिवर मिलकर के चेनाब रिवर बनाते हैं, सभी को याद है, पहले भी पढ़े थे। तो चंद्रा और भागा रिवर जो मिलकर के चेनाब रिवर बनाते हैं, उसमें से भागा रिवर इसी सूरज ताल से निकलती है हिमाचल प्रदेश से, ठीक है। इसके बाद तवा रिजर्वायर, तवा रिजर्वायर मध्य प्रदेश के होशंगाबाद नहीं होशंगाबाद, होशंगाबाद के अंदर आता। Tawa is the largest tributary of Narmada. Tawa is the largest tributary of Narmada. Narmada की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है जिसके ऊपर तवा डैम बना हुआ है, कहां पर? मध्य प्रदेश के अंदर। एंड ये किसके बाउंड्री पर बना है? नेशनल पार्क है सतपुड़ा और बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, इन दोनों ही जगह जा चुका हूं। बड़ा खतरनाक area, number of tigers, number of tigers, wild boar मतलब जंगली सुअर, ठीक है, बाइसन मतलब ग्रेट इंडियन बोर, जो जंगलों के अंदर बड़ा सा भैंस रहता ना, जंगली भैंसा, उस टाइप का ये, ठीक है, और स्लॉथ बेयर मतलब भालू इस जगह पर अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। इसके बाद आता है आपका सोंगमो लेक। सोंगमो लेक कहां पर आता है? तो it is situated in the state of Sikkim. Sikkim के अंदर बना हुआ है आपका सोंगमो लेक, जो कि सिक्किम की राजधानी गंगटोक से 40 किलोमीटर दूर है। सोंगमो लेक जो है सिक्किम की राजधानी गंगटोक से 40 किलोमीटर दूर है, जो सैंतीस हजार अस्सी, जो तीन हजार सात सौ अस्सी, सैंतीस सौ अस्सी मीटर की ऊंचाई पर बना हुआ है। और बेटा ये जो लेक है ये आपको दिखाई दे रहा है ना, दो चीजों के बीच में ओवल शेप में बना है।
ओवल शेप में बना है। और जब विंटर का टाइम आता ना, विंटर के टाइम पर बेटा ये जो लेक है ये पूरा का पूरा सूख जाता है। ये जो लेक है ना ये पूरा का पूरा सूख नहीं जाता, इसके ऊपर पूरी की पूरी बर्फ जम जाती है, पूरा ड्राई हो जाता है, पूरे लेक के ऊपर बर्फ जम जाती है, ठीक है। So it is in oval shaped. कहां पर है ये? सिक्किम के अंदर है। नाम क्या है? सोंगमो लेक। इसके बाद आता है वीरानाम लेक। तो Veeranam located in Cuddalore district of Tamil Nadu. Tamil Nadu की कुडालोर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है आपका वीरानाम लेक, जो 235 किलोमीटर दूर है चेन्नई से, थोड़ा बहुत भी नहीं, 235 किलोमीटर की दूरी पर है चेन्नई से। It is one of the, it is one of the water reservoir from where water supply to Chennai. यहां से कुछ कैनाल्स के थ्रू पानी चेन्नई को सप्लाई किया जाता है वीरानाम लेक के पास से। कहां पर? In the state of Tamil Nadu. इसके बाद आता है वेम्बनाद लेक। वेम्बनाद लेक जो होता है, वेम्बनाद लेक कहां पर है? वेम्बनाद को कयाल भी बोलते हैं। वो जो लेक बेटा जो केरला के अंदर होते छोटे छोटे लेक जिनके ऊपर बोटिंग की जाती है, जहां पर समुद्र का पानी एंटर कर जाता है, इन लेक्स को कयाल कहते हैं। इनको क्या कहते हैं? कयाल कहते हैं। तो ये जो कयाल्स होते हैं, ये कयाल्स कहां पर मिलते हैं? आपके केरला के अंदर मिलते हैं। Covering an area of about 200 square kilometre, लगभग 200 किलोमीटर का एरिया कवर करके रखता है। And it is the largest lake of Kerala. It is the largest lake in the Kerala. The lake lies at sea level. But बेटा समुद्र जो है ना उसकी सतह के एकदम बराबरी पे है ये, बस थोड़ा सा सेपरेट है। जैसे चिलिका है, चिलिका की तरह it is not the lagoon, it is separated, ठीक है। एक नेरो बैरियर से अरेबियन सी के साथ ये सेपरेट है। कई सारी नदी जैसे पंबा और पेरियार, पेरियार तमिलनाडु से निकलती है, पंबा, ये दोनों ही नदियां इसके अंदर ला करके अपना वाटर डिस्चार्ज करती है वेम्बनाद लेक के अंदर। The lake surrounded by islands, islands of Pallipuram and Perumbalam. Pallipuram और पेरुम्बलम के आइलैंड से ये लेक सेपरेटेड है बेटा। यहां पर हाउस बोट्स बहुत ज्यादा चलती है और इवन यहां पर एक ट्रॉफी होती है that is Jawahar, Jawahar boat race भी इस एरिया के अंदर होती है। किस एरिया के अंदर? इस वेम्बनाद लेक के अंदर जवाहर बोट लेक भी, बोट रेस भी बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है, ठीक है बेटा। तो this is the Jawahar lake and with this particular point जय हिंद। यहां पर हमारा ये जो टॉपिक था ये पूरा कंप्लीट हो गया। Rivers of India, lakes of India. याद रखना बेटा, आपको ऐसा लगेगा कुछ लेक काम के नहीं है, पर मैं आपको बता दूं जो छोटी चीज होती है उनको यूपीएससी पूछता नहीं। यूपीएससी जाता है एक अलग यूनिक चीज निकाल के, ठीक है। ऐसा मत समझना कि यूपीएससी जब उनको किताबों में मेंशन कर दे उसके बाद ही हम पढ़ेंगे। आपको सारे लेक्स इंडिया के डीप डिटेल्स और उनकी सारी वैल्यूज के साथ मैंने बताए, ठीक है। इंडिया की सारी रिवर्स आपको बताइए, तो आपको ये सारी चीज लर्न करना है, ठीक है बेटा। मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर एक नए और बेहतरीन टॉपिक के साथ। जय हिंद एंड जय भारत।